आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को एक AI Desktop Assistant बनाकर दिखाने वाला हूँ। एआई एंड Machine Learning काफी बूम पर है। चैट जीपीटी आया, OpenAI ने इतने बढ़िया बढ़िया प्रोडक्ट्स लॉन्च किए। मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि सबसे पहले एक ह्यूमन से इंटरैक्ट करने वाला Desktop Assistant कैसे बनाया जाता है और उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कि OpenAI की एपीआई को इस्तेमाल करके, जो कि चैट जीपीटी को भी पावर करता है, उस एपीआई को इस्तेमाल करके कैसे आप अपने Desktop Assistant से वो सारी चीजें करवा सकते हो जो कि शायद आप खुद स्क्रैच से कोड करने बैठो तो आप लोगों को एजेस लग जाए। ये वीडियो एप्लीकेशन ऑफ एआई को Python के थ्रू बहुत अच्छी तरह से डेमोन्स्ट्रेट करेगा। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहला काम जो मैं अभी करने वाला हूँ वो है PyCharm को डाउनलोड करना। आप लोग डिस्क्रिप्शन में अगर एक लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप लोग PyCharm के कम्युनिटी वर्जन पर पहुंच जाएंगे। अगर आप लोग Python में सीरियस डेवलपमेंट करना चाहते हैं तो मैं आप लोगों को PyCharm रिकमेंड करूंगा, क्योंकि ये एक बहुत ही एडवांस्ड आईडीई है और इसके फीचर्स जो कि आगे हम इस वीडियो में भी देखने वाले हैं वो काफ़ी कमाल के हैं और आप लोगों को इस Project को बनाने में काफ़ी हेल्प करेंगे। तो आप लोग इसको डाउनलोड कर लेना, आप लोग कम्युनिटी वर्जन को डाउनलोड करना जिससे कि आप लोग एब्सोल्युटली फ्री PyCharm के फीचर्स को यूज़ कर सको। लेकिन अगर आप लोग प्रोफेशनल डेवलपमेंट करना चाहते हो PyCharm की मदद से तो आप PyCharm प्रोफेशनल भी यूज़ कर सकते हो। PyCharm प्रोफेशनल एक प्रोफेशनल डेवलपर के लिए आईडीई है, यानी कि आप लोग इसके एडवांस फीचर्स जैसे कि Django का सपोर्ट हो गया, रिमोट सर्वर से आप लोग कनेक्ट करना चाहते हो उस तरह के काम हो गए, फिर फ्लास्क का सपोर्ट और भी एडवांस चीज़ें जैसे कि डेटा साइंस, जुपिटर नोटबुक्स, इन सब चीज़ों के लिए चुन चुन के फीचर्स इसमें अवेलेबल हैं। मैं पर्सनली इसको काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ। अब अगर मैं प्राइसिंग की भी बात करूँ तो this is definitely worth it. अगर आप मंथली बिलिंग पे जाते हो तो आपको 9.9 यूएसडी जो कि अराउंड 800 रुपये के हो जाता है। अगर आप लोग प्रोफेशनल डेवलपमेंट कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से इज़ वर्थ it. अब इनकी एक चीज़ जो कि मुझे बहुत अच्छी लगती है वो ये है कि पहले साल में अगर आप लोग पूरे साल के लिए PyCharm खरीदते हो तो $99 का है। फिर उसके बाद जब आप सेकेंड ईयर पे आते हो तो $79 ही पे करने पड़ते हैं आपको। फिर उसके बाद तीसरे साल में जब आप पहुंच जाते हो तो सिर्फ $59 और उसके बाद $59 ही आप लोगों को पे करने पड़ते हैं, विच इज़ अमेजिंग यार। अगर आप लोग प्रोफेशनल डेवलपमेंट कर रहे हो, पैसे कमा रहे हो PyCharm को यूज़ करके, अपने क्लाइंट्स को सर्व करके, अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा के, तो definitely this is worth it. आप लोग इसको चेकआउट कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में। अब अगर आप लोग स्टूडेंट हो तो आप लोगों के लिए एक स्पेशल ऑफर है कि स्टूडेंट्स और टीचर्स के लिए एब्सोल्युटली फ्री है और भी आप इस पेज पर आके कुछ डिटेल्स चेकआउट कर सकते हो। लेकिन अभी मैं PyCharm कम्युनिटी जल्दी से इंस्टॉल कर लेता हूँ अपने कंप्यूटर में। मेरे कंप्यूटर में in fact PyCharm community already installed है क्योंकि मैं इसको काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप लोग Mac OS use कर रहे हो, सिंपली आप लोग इसको पकड़ कर ड्रैग कर देना और PyCharm कम्युनिटी आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाएगा। This is as simple as that. So guys, अगर आप लोग JetBrains Toolbox को डाउनलोड करते हो तो आप लोगों को काफ़ी फ़ायदे मिलते हैं। इसके बारे में मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा आगे बढ़ने से पहले। आप लोग इस ऐप को डाउनलोड करें, चाहे आप Windows में हो या Mac में, आप टूलबॉक्स को डाउनलोड कर सकते हैं और इसके बाद आपको सिंपली इसको इंस्टॉल कर लेना है। तीन सेकंड में ये खुलने वाला है तो वेट करता हूँ इसका मैं, और ये फिर इंस्टॉल हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो डीएमजी फाइल यहाँ पर खुल गई है, तो इसको डबल क्लिक करूँगा मैं खोलने के लिए और इसको खोलने के बाद सिंपली मैं इसको इंस्टॉल कर लूँगा। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, इसको मैं ड्रैग करूँगा एप्लीकेशंस में और ये इंस्टॉल हो जाएगी। और इसके बाद सिंपली मैं अपनी एप्लीकेशंस में आकर टूल बॉक्स को खोल सकता हूँ। तो मैं JetBrains का टूल बॉक्स ढूंढ रहा हूँ, कहाँ गया टूल बॉक्स, कहाँ हो? हम यहाँ एप्लीकेशंस वाले फोल्डर में इसको ढूंढेंगे। Tool box, JetBrains tool box, हाँ ये रहा। और इसको मैं खोलूँगा। और फर्स्ट टाइम भी आप लोग PyCharm को टूल बॉक्स से इंस्टॉल कर सकते हो। इससे होगा ये कि आप एक तो मल्टीपल ऐप्स डाउनलोड कर सकते हो JetBrains की टूल बॉक्स की सहायता से। उसी के साथ साथ आप लोग JetBrains टूल बॉक्स का अगर इस्तेमाल करते हो तो मल्टीपल वर्जन्स मेंटेन कर सकते हो आप लोग एक ही एप्लीकेशन के। तो कभी-कभी क्या होता है कि हमें एक पर्टिकुलर वर्जन पसंद आ जाता है और मैं इसको एक्सेप्ट करूँगा लाइसेंस एग्रीमेंट को, और इसके बाद मैं सिंपली यहाँ पर क्या करूँगा कि गेट स्टार्टेड पे क्लिक करूँगा और इसके बाद मैं यहाँ पर अपने पसंद की ऐप को जो है डाउनलोड कर सकता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हो। तो PyCharm कम्युनिटी एडिशन ऑलरेडी मैंने डाउनलोड कर रखा है, मैं इसको अपडेट कर सकता हूँ अपने कंप्यूटर में। उसी के साथ साथ इंटेलिजे और ये सारी ऐप्स मैं इंस्टॉल कर सकता हूँ। मैं जो टूल बॉक्स है इससे PyCharm प्रोफेशनल भी डाउनलोड कर सकता हूँ, जिसमें कि जावास्क्रिप्ट का बहुत अच्छा सपोर्ट है, एंगुलर का सपोर्ट है, रिएक्ट का सपोर्ट है, जेंगो वगैरह बहुत बढ़िया प्रोफेशनल आईडी है, तो इसको आप लोग यूज़ कर सकते हो कुछ इस तरह से। अभी हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और चीज़ों को देखते हैं। तो मैं इसको बंद करूँगा और जल्दी से अभी PyCharm CE अपने कंप्यूटर में फायर करूँगा। जैसे कि आप देख सकते हो PyCharm CE मैंने अपने कंप्यूटर में फायर कर लिया है। मैं एक नया Project बनाने वाला हूँ PyCharm में। सिंपली न्यू Project पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर हम लोग इस Project का नाम रखने वाले हैं JARVIS AI। ठीक है, तो JARVIS AI के नाम से मैंने एक Project बना लिया। अब ये ऑटोमेटिकली मुझे बता रहा है एक वर्चुअल एनवायरनमेंट बनाने को, तो मैं यहाँ पर एक वर्चुअल एनवायरनमेंट ऑटोमेटिकली बना सकता हूँ। अब अगर आप लोग सिस्टम इंटरप्रेटर यूज़ करना चाहते हो तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करके प्रीवियसली कॉन्फ़िगर्ड इंटरप्रेटर पर क्लिक कर सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा आप यूज़ करो एक वर्चुअल एनवायरनमेंट को जिसमें आपके सारे पैकेजेस इंस्टॉल हो जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर वर्चुअल एनवायरनमेंट को यूज़ में लिया है। यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा और क्रिएट पर क्लिक करूँगा। थोड़ा टाइम लेता है ये वर्चुअल एनवायरनमेंट को बनाने में, तो वेट करते हैं इसका और ये वर्चुअल एनवायरनमेंट को बना देगा। जल्दी से सारे काम हो जाते हैं। Mac is pretty fast, I am very amazed with how this machine works. और यहाँ पर आप देख सकते हो कि download pre build shared indices, तो मैं इसको भी ऑलवेज डाउनलोड कर देता हूँ, परफॉर्मेंस इंप्रूव होती है। ठीक है, वेट करूँगा और मैं ये पूरा का पूरा मिटा दूंगा। यहाँ पर एक मेन डॉट पी वाई नाम से फाइल बनी हुई है, स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। अब आप लोग चाहो तो इतना पोर्शन रख सकते हो, if name equals to equals to main, ये रख सकते हो आप चाहो तो, बट मैं कोशिश ये करता हूँ कि मैं सिंपली मिनिमल रखूँ चीज़ें, और ये चीज़ आप टाइप भी कर सकते हो। But again let's start from scratch और अब देखते हैं कि हम लोग इसमें क्या-क्या करने वाले हैं। सो गाइस, अब हम रिक्वायर्ड पैकेजेस को इंस्टॉल करने वाले हैं और जो पहला पैकेज मैं आप लोगों को इंस्टॉल करवाने वाला हूँ वो है Speech Recognition. तो सबसे पहले हम लोग यहाँ टर्मिनल में आ जाएंगे अपने और लिखेंगे पिप इंस्टॉल Speech Recognition.
ये हम क्यों यूज़ कर रहे हैं? ये हम यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमें Speech Recognition करवाना है, यानी कि जो भी हम बोलने वाले हैं उसको हमें पहचानना होगा Python के थ्रू, तो हमने इसलिए Speech Recognition का इस्तेमाल किया यहाँ पर, ठीक है। फिर इसके बाद जो अगला पैकेज मैं आप लोगों को इंस्टॉल करवाने वाला हूँ वो है विकीपीडिया। तो हम यहाँ पर पिप इंस्टॉल विकीपीडिया करेंगे। ये एक पैकेज है जो कि विकीपीडिया से डेटा लाने में हमको मदद करता है। फिर इसके बाद हम इंस्टॉल करेंगे पिप इंस्टॉल और OpenAI। OpenAI भी एक पैकेज है, आप लोग को पता होगा OpenAI क्या है। अगर नहीं पता तो मैं बता दूं आप लोगों को कि जो OpenAI है वो एक एआई कंपनी है, इनके पास GPT-4 है, चैट जीपीटी का आपने नाम सुना होगा, OpenAI ओन करता है। इनकी एक API है जिसके थ्रू हम ये सारे काम कर सकते हैं और हम करेंगे भी। तो OpenAI को हम इस चीज़ के लिए इस्तेमाल करने वाले हैं, तो इसीलिए हमने OpenAI को इंस्टॉल किया है। तो मैं जल्दी से आप लोगों को यहाँ पर बता दूँ कि हमारा OpenAI जो है वो इंस्टॉल हो चुका है। ये सारे पैकेजेस हम डेफिनेटली यूज़ करने के लिए इंपोर्ट भी करेंगे और इंपोर्ट करके यूज़ भी करेंगे। तो मैं जल्दी से इन पैकेजेस को इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो सबसे पहला पैकेज जो मैं इंपोर्ट करने वाला हूँ वो कौन सा है, वो है Speech Recognition. और चीज़ों को आसान बनाने के लिए मैं इसको इंपोर्ट करूंगा एज एस आर। अब यहाँ पर मैं एक चीज़ आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि हम लोग पाई ऑडियो को इंस्टॉल करने वाले हैं, और अगर आप लोग पाई ऑडियो को इंस्टॉल करते हो तो एक बार में पाई ऑडियो इंस्टॉल होने में बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम्स पर प्रॉब्लम क्रिएट करता है। विंडोज़ में भी कभी-कभी प्रॉब्लम आ जाती है। मैं आप लोग को मैक ओएस का बताता हूँ और विंडोज़ में भी आप लोग को बताऊंगा कि कैसे आप लोग परेशानियों से दूर होकर कर सकते हो इंस्टॉल। पहले मैक ओएस का बता देता हूँ आप लोगों को। आप यहाँ पर सबसे पहले लिखें Xcode select minus minus install, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये मुझसे कह रहा है command line tool are already installed. मेरे सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, आपको शायद करके दे दे इंस्टॉल, ठीक है। फिर इसके बाद ब्रू रिमूव पोर्ट ऑडियो, ठीक है। ये क्या है, ब्रू रिमूव पोर्ट ऑडियो क्या करेगा, ये जो मेरा एग्जिस्टिंग पोर्ट ऑडियो का इंस्टॉलेशन है उसको रिमूव कर देगा। अब आप कहोगे मैंने रिमूव क्यों किया, क्योंकि मैं इसको फ्रेशली इंस्टॉल करना चाहता हूँ। तो ब्रू रिमूव के बाद मैं ब्रू इंस्टॉल पोर्ट ऑडियो करने वाला हूँ, ठीक है। किया मैंने, पोर्ट ऑडियो इंस्टॉल होगा और जैसे ही पोर्ट ऑडियो मेरा इंस्टॉल हो जाएगा इसके बाद मैं पाई ऑडियो को इंस्टॉल करूंगा। तो पिप इंस्टॉल पाई ऑडियो, ठीक है, पाई ऑडियो इंस्टॉल हो चुका है जैसे कि आप देख रहे हो, ठीक है। तो import speech recognition as S R मैंने किया, तो इसको पाई ऑडियो यूज़ करना पड़ता है इंटरनली। मैं क्या करूंगा जल्दी से आप लोग को बताऊंगा पाई ऑडियो विंडोज़ में कैसे इंस्टॉल करना है। आप यहाँ पर लिखें अनऑफिशियल Python बाइनरीज, ये सिर्फ विंडोज़ के लिए काम करेगा। और आप यहाँ से क्या करें, पाई ऑडियो आप लोग को यहाँ पर कहीं दिख जाएगा, और मैं यहाँ पर जल्दी से पाई ऑडियो, उप्स कंट्रोल एफ करना था मुझे, पाई ऑडियो मैं सर्च करूँगा और ये देखो पाई ऑडियो यहाँ पर आ गया। क्लिक करें आप यहाँ पर और इसके बाद आप यहाँ देख सकते हो अलग अलग वर्जन, Python वर्जन के लिए आपको पाई ऑडियो का व्हील मिल रहा है, ठीक है। तो आप क्या करें यहाँ पर जैसे मान लीजिए आपके पास Python 3.11 इंस्टॉल्ड है तो Python 3.11 के दोनों व्हील्स डाउनलोड कर लेना और डाउनलोड करने के बाद आप दोनों को एक एक करके इंस्टॉल करके देख लेना जो भी इंस्टॉल हो जाए। कैसे करेंगे, जैसे मान लीजिए मैंने ये डाउनलोड किया व्हील, ये व्हील डाउनलोड हो जाएगा और डाउनलोड होने के बाद ये जहाँ भी डाउनलोड हुआ है मैं यहाँ शो इन फाइंडर करूँगा, यहाँ पर एक टर्मिनल खोल लूँगा जहाँ भी डाउनलोड हुआ है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मेरा इस फोल्डर के अंदर ही डाउनलोड हुआ है, इनफैक्ट मेरा ये डाउनलोड्स में डाउनलोड हुआ है, तो मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, इसको मैं न्यू टैब में खोल लेता हूँ डाउनलोड्स फोल्डर को, डाउनलोड्स फोल्डर को, और जैसे मान लो मेरा ये माई JARVIS नाम के फोल्डर में ये मेरा डाउनलोड हो गया मान लो, ठीक है। मैं शिफ्ट राइट क्लिक करूँगा, न्यू टर्मिनल खोलूँगा इस फोल्डर पे और मैं लिखूँगा pip3 install और मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, इसके व्हील को इंस्टॉल कर लूँगा और मैंने py लिख के टैब दबा दिया, एंटर मारूंगा, ये व्हील इंस्टॉल हो जाएगा। ये वाला काम ना करे तो दूसरा वाला जो व्हील है वो आप ट्राई करना, काम कर जाएगा, ठीक है। I hope कि समझ में आ गई चीज़ें आप लोगों को। गाइस अगर आप PyCharm को Windows में डाउनलोड करना चाहते हो तो प्रोसेस एग्जैक्टली सेम है। नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आप डाउनलोड कर लें और डाउनलोड करने के बाद जिस तरह से मैं इसको लॉन्च कर रहा हूँ आप इसको लॉन्च कर लें। सिंपली आपने कुछ नहीं करना है, यहाँ से इसको डाउनलोड करना है और इस सेटअप को फायर करने के बाद बहुत ही आराम से आपको इसको नेक्स्ट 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 करके इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। तो ये आपके पुराने PyCharm को अनइंस्टॉल मार देगा और नया वाला जो लेटेस्ट वर्जन PyCharm है उसको इंस्टॉल कर देगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है, तो मैं इसको अभी क्लोज कर दूंगा, नेक्स्ट करूंगा, इंस्टॉल करूंगा लेटेस्ट वर्जन को और अब मैं ये रन PyCharm कम्युनिटी को चेक करके फिनिश कर दूंगा। डू नॉट इंपोर्ट सेटिंग्स करके ओके करूंगा। अब मैं यहाँ पर वो सारे पैकेजेस डाउनलोड करने वाला हूँ जो कि मैंने Mac में भी किए थे। तो मैं करूंगा क्या, यहाँ सिंपली सेटिंग्स पर जाऊंगा, सेटिंग्स पर जाने के बाद मैं यहाँ पर Project पर जाऊंगा, फिर मैं Project इंटरप्रेटर पर जाऊंगा और यहाँ से मैं पैकेजेस को डाउनलोड कर सकता हूँ प्लस पर क्लिक करके। तो मैं अगर पाई ऑडियो को इंस्टॉल करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर पाई ऑडियो सेलेक्ट कर सकता हूँ। और यहाँ से पैकेजेस इंस्टॉल करने का एक सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि आपको वर्जन दिख जाता है कि भाई लेटेस्ट कौन सा वर्जन है और आपने कौन सा इंस्टॉल किया हुआ है। तो यहाँ पर देखो पाई ऑडियो को मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ और पाई ऑडियो इंस्टॉल हो चुका है। फिर मैं Speech Recognition जो है, Speech Recognition इसको इंस्टॉल करूंगा, तो मैं यहाँ पर Speech Recognition को इंस्टॉल कर लूंगा और मेरे सारे पैकेजेस इंस्टॉल हो जाएंगे। अब मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ, आप लोग यहाँ पर अनऑफिशियल Python बाइनरीज अगर लिखोगे तो यहाँ पर ये जो मैंने आपको बात बताई थी कि यहाँ से व्हील डाउनलोड करके भी आप लोग ये काम कर सकते हो। तो आप लोग पाई ऑडियो का व्हील डाउनलोड करके और पिप इंस्टॉल करके मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि वो प्रोसेस कैसी दिखेगी पाई ऑडियो, और इसके बाद आप यहाँ पर इसको डाउनलोड कर सकते हैं व्हील को। अब जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि मेरे डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर पाई ऑडियो के अंदर मैंने इसको डाउनलोड कर लिया है। आप यहाँ पर राइट क्लिक करके ओपन इन टर्मिनल करें और पिप इंस्टॉल करके इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैं अगर यहाँ पर लिखूँ पिप इंस्टॉल पाई ऑडियो, तो मैं ये वाला व्हील इंस्टॉल करने की कोशिश कर रहा हूँ और यहाँ पर ये देखो इंस्टॉल हो चुका है। अगर ये व्हील इंस्टॉल नहीं होता तो मैं ये वाला व्हील ट्राई करता, और इसीलिए जो है यहाँ पर मैंने दोनों व्हील्स डाउनलोड किए हुए थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि वर्जन 3.10 मैंने इंस्टॉल किया Speech Recognition का, और यहाँ पर लेटेस्ट वर्जन भी 3.10 है। अब बहुत सारी चीज़ें होती हैं, कुछ लोगों को प्रॉब्लम आ सकती है पाई ऑडियो इंस्टॉल करते वक्त विंडोज़ में, तो वो लोग पिंड कमेंट को फॉलो करते रहना, क्योंकि कोई भी दिक्कत आती है तो मैं उसका रिजोल्यूशन जो है पिंड कमेंट में आप लोगों को लगा कर दे दूंगा। अब मैं आप लोग को हाईली रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग PyCharm में ही इस Project को बनाएं अगर आप लोग सही से फॉलो अलॉन्ग करना चाहते हैं, चाहे आप विंडोज़ पे हो या Mac पे हो, क्योंकि मैं इस Project में PyCharm यूज़ करने वाला हूँ। अब यहाँ पर देखो PyCharm का नया वर्जन आ गया है। वीडियो को रिकॉर्ड करने के बाद मैंने रियलाइज किया कि PyCharm का नया वर्जन आ गया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो इसका इंटरफेस थोड़ा सा डिफरेंट है एंड फॉर गुड। तो आप लोग इसको डाउनलोड करके फॉलो अलॉन्ग कर सकते हैं क्योंकि फीचर्स ऑलमोस्ट सेम है। अब हम आ जाते हैं मेन मुद्दे पर, जो कि है हमारा एआई कैसे बनेगा, JARVIS कैसे सुनेगा, कैसे प्रोसेस करेगा इनपुट्स को, तो उन चीज़ों पर अब जल्दी से आ जाते हैं। अब हम जल्दी से स्पीच फंक्शन को लिखेंगे, जो कि सिंपली क्या करेगा, जो भी हम यहाँ पर इसको इनपुट देंगे वो ये बोल कर दिखाएगा, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग सिंपली क्या करेंगे, इंपोर्ट ओएस करेंगे, ओएस मॉड्यूल को इंपोर्ट करेंगे। एक मैं यहाँ पर सिंपली फंक्शन बनाऊंगा और इसका नाम रखूंगा से, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा टेक्स्ट, ठीक है। और हम क्या करेंगे कि ओ एस डॉट सिस्टम को रन करेंगे और एक एफ स्ट्रिंग बनाएंगे और कहेंगे कि भाई से कमांड को रन कर दो विद this text. अब अगर मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ से hello I am JARVIS A I, ठीक है। अब मैं इसको रन करूँ अगर अपने इस प्रोग्राम को, तो यहाँ पर ये कहेगा कि hello I am JARVIS A I, ठीक है।
Hello, I am Jarvis I.
आई कह रहा है, मैं ए डॉट आई कर देता हूँ, शायद ये ए आई ठीक से बोले।
Hello, I am Jarvis AI.
हाँ, अब ये सही से बोल रहा है ए आई, ठीक है। पता नहीं आपको सुनाई दे रहा है कि नहीं, क्योंकि मेरा जो रिकॉर्डर है कंप्यूटर का, शायद उसने रिकॉर्ड किया या नहीं, बट मैं आपको बता सकता हूँ कि ये आवाज़ निकल रही है hello I am JARVIS A I, ठीक है। गाइस अगर आप लोग सेव फंक्शन लिखना चाहते हो विंडोज़ में तो आप लोग इंपोर्ट कर सकते हो win thirty two com dot client को। ये एग्जैक्ट कोड आप लोग को डिस्क्रिप्शन में या फिर पिन कमेंट में मैं कहीं ना कहीं दे दूंगा। अब यहाँ पर एक पैकेज हम लोग जल्दी से इंस्टॉल करेंगे। मैं सेटिंग्स पर आऊँगा और उसके बाद Project पर आऊँगा और इसके बाद Project इंटरप्रेटर पर आऊँगा और py win thirty two, py win thirty two हम लोग इंस्टॉल करेंगे। और ये पैकेज इंस्टॉल करने के बाद ये win thirty two com dot client वाला एरर चला जाएगा। तो मैं वेट कर रहा हूँ इसके इंस्टॉल होने का, और ये इंस्टॉल हो चुका है। अब मैं यहाँ पर ओके पर क्लिक करूँगा और मैं आप लोग को यहाँ पर इसका डेमो दिखा देता हूँ।
Harry. Hey. Are you?
तो यहाँ पर how are you, ये सब चीज़ें जो जो मैं लिख रहा हूँ वो ये स्पीक करके मुझे दे रहा है, ठीक है। तो आप लोग इस तरह से विंडोज़ में भी इसको बना सकते हो। अब यहाँ पर ये करने के बाद हमने यहाँ पर अपना जो सेव फंक्शन है वो बना लिया है। अब हमें करना क्या है, हमें माइक का इनपुट लेना है, यानी कि जो हम बोल रहे हैं उसका इनपुट लेना है, और उसको लेने के लिए हमें एक फंक्शन लिखना पड़ेगा और उसका नाम मैं रखूँगा टेक कमांड, ठीक है। तो टेक कमांड मैं यहाँ पर लिखूँगा और ये कमांड लेगा क्या कमांड लेगा ये? ये हमारे माइक का कमांड लेगा। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा R is equal to S R dot recognizer, ठीक है। तो ये रिकॉग्नाइजर नाम की क्लास है जो कि हमें हेल्प करती है। फिर मैं लिखूंगा with S R dot microphone, जो कि माइक्रोफोन क्लास है, इसको मैं लूँगा एज सोर्स। इसको सोर्स की तरह इस्तेमाल करते हुए हम क्या क्या करेंगे, सबसे पहले तो कुछ वेरिएबल्स को ट्वीक करेंगे। आप लोगों को मैं बताऊंगा आप और भी वेरिएबल्स को कैसे ट्वीक कर सकते हो, बट मैं अभी सिर्फ पॉज थ्रेशोल्ड को ट्वीक करूंगा और मैं इसको बंद कर दूंगा। पॉज थ्रेशोल्ड क्या होता है, कंट्रोल क्लिक करें, कोई भी छेड़खानी मत करना इस फाइल में, ठीक है। ये फाइल आ रही है साइट पैकेजेस से सीधा यहाँ पर हमारे वर्चुअल एनवायरनमेंट के अंदर, छेड़खानी मत करना कुछ भी इस फाइल से, ठीक है। टॉकिंग अबाउट छेड़खानी, मैं आप लोग को ये भी बता दूं कि ये फाइल आप एडिट कर भी सकते हो। मेरे कहने का क्या मतलब है समझना, ये हमारे वर्चुअल एनवायरनमेंट के अंदर है। Another reason to use built in virtual environment of PyCharm. आप अगर इसको चेंज भी करते हो तो ग्लोबल जो आपका इंस्टॉल है उसको कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये चीज़ जो है आप लोगों को काफ़ी यूज़फुल लग सकती है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि बहुत सारी चीज़ें हैं कि energy threshold, minimum audio energy to consider for recording. अब अगर कोई हल्का फुल्का बोल रहा है तो वो रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए, आप इसको बढ़ा घटा भी सकते हो। डायनामिक एनर्जी थ्रेशोल्ड है, ये है। फिर इसके बाद देखो पॉज थ्रेशोल्ड है, लिखा हुआ है ये क्या है। आप ऐसे ही जैसे कि मैंने यहाँ पर आर डॉट पॉज थ्रेशोल्ड को वन किया, आप इसको चेंज कर सकते हो, आप फ्रेज थ्रेशोल्ड को चेंज कर सकते हो, आप और भी बहुत सारी चीज़ें हैं उनको ट्वीक कर सकते हो। लेकिन अभी हम उस तरह का कोई काम नहीं करने वाले हैं। अगर आपको करना हो तो आप आर डॉट करके कर सकते हो। कभी-कभी माइक्स पे डिपेंड करता है, चीज़ें जो है वो कभी-कभी काम नहीं करती हैं, ठीक है। तो आपके माइक के लिए हो सकता है ये वेरिएबल्स चेंज करके काम करना शुरू कर जाए, ठीक है। फिर सिंपली मुझे कहना है audio is equal to R dot listen, R dot listen, listen एक फंक्शन होता है जो कि हमारा जो सोर्स है यानी कि एस आर डॉट माइक्रोफोन वो लेता है। तो मैंने लिख दिया audio is equal to R dot listen source. अब यहाँ पर क्या है, ये ऑडियो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर सिंपली क्या करेंगे कि इस ऑडियो को हम रिकॉग्नाइज करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, लिखूंगा query is equal to R dot recognise Google, ठीक है। अब देखो यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर इंजन्स है, रिकॉग्नाइज बिंग है, रिकॉग्नाइज अमेजॉन है, हम रिकॉग्नाइज गूगल इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। और हम इसको ऑडियो दे देंगे, ठीक है। तो हमने ऑडियो दिया इसको। ऑडियो के बाद लैंग्वेज ये लेता है और मैं लैंग्वेज दे रहा हूँ E N dash I N, ठीक है, इंग्लिश इंडिया, ठीक है। फिर इसके बाद यूज़र ने जो भी बोला वो क्वेरी में आ जाएगा और मैं क्वेरी को रिटर्न कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं अभी सिर्फ डीबगिंग पर्पस के लिए यहाँ पर लिख दूंगा कि जो क्वेरी है यूज़र सेड, और यहाँ पर क्वेरी, एंड लेट्स सी कि यार ये काम भी करता है कि नहीं करता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर प्रिंट करूँगा लिसनिंग, यानी कि सुना जा रहा है, और मैं यहाँ पर लिखूँगा R dot take command, sorry R dot नहीं, सिर्फ टेक कमांड, रेक नहीं टेक कमांड। और टेक कमांड क्या होगा, टेक्स्ट होगा, text is equal to take command, जो भी आप मुंह से बोलोगे वो टेक्स्ट के तौर पर रिटर्न हो जाएगा। और उसके बाद आपने सिंपली क्या करना है कि text is equal to take command आपने कर लिया, इसके बाद आप सिंपली यहाँ पर से टेक्स्ट कर दें, ठीक है। और सॉरी से नहीं है हमारे फंक्शन का नाम, से है क्या, हाँ से ही है, ठीक है, good. Say text, let's run it, let's run it.
Hello, I am Jarvis AI.
Hey Jarvis how are you, okay इसको मैं ओके करूंगा। Hey Jarvis how are you,
None.
और इसने ओके कर लूँगा अभी यहाँ पर जो है ये कर दिया। अच्छा से फंक्शन कुछ रिटर्न नहीं कर रहा है, इसने नन बोला, से फंक्शन कुछ रिटर्न नहीं कर रहा है, ये नन क्यों बोला इसने, मुझे देखना पड़ेगा। से टेक्स्ट, टेक्स्ट नन है, take command, okay got it. हमें रिटर्न करना है यार क्वेरी को, हमें रिटर्न करना है क्वेरी को, तो हमें क्योंकि रिटर्न करना है क्वेरी को, इसलिए मैंने यहाँ पर जो है ये लिख दिया। I am scared कि मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ अभी इस वीडियो को और सेम माइक में यूज़ कर रहा हूँ, कोई सेटिंग ऐसी ना बिगड़ जाए जिससे वीडियो ख़राब हो जाए, एंड I hope कि ऐसा ना हो। अगर आप सक्सेसफुली देख रहे हैं तो ऐसा नहीं हुआ होगा, ठीक है, और अगर हुआ होगा तो मैं आगे बता दूंगा वीडियो में हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। बट थोड़ा सा रिस्की रहता है क्योंकि मुझे एक्सपीरियंस थोड़ा सा मेरा ख़राब है इन चीज़ों में। सेम माइक यूज़ कर रहा हूँ मैं Python के थ्रू और सेम माइक मैं यूज़ कर रहा हूँ अपने ओबीएस के थ्रू। एनीवेज कोई बात नहीं, अभी हम पॉजिटिव रहते हुए इसको दोबारा रन करेंगे। और
Hello, I am Jarvis AI.
Hi Jarvis how are you,
Hi Jarvis, how are you?
ठीक है। तो ये रिपीट कर रहा है, अभी रिपीट करे जा रहा है, करे जा रहा है, करे जा रहा है, and obviously you don't want that, आप रिपीट नहीं करवाना चाहेंगे, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर वाइल ट्रू करता हूँ ताकि ये बार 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 सुनता रहे। एक बार इसने एक कमांड को प्रोसेस कर दिया तो सुनता रहे, ठीक है। अभी देखते हैं इसको चला के, अभी ये, अभी ये तोते की तरह है, ठीक है।
Hello, I am Jarvis AI.
हेलो JARVIS,
ठीक है।
JARVIS कैसे हो?
जन वो क्या आइज हो?
अरे JARVIS बोल रहा हूँ यार मैं।
आर JARVIS बोल रहा हूँ यार मैं।
हाँ JARVIS, तुम्हारी हिंदी तो काफ़ी अच्छी है। अब देखो यहाँ पर क्या हुआ कि कभी-कभी ये एरर थ्रो करता है, ठीक है, कभी-कभी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं रिकॉग्नाइज नहीं कर पाता है कभी-कभी, and this is very common and this is something that we need to handle, ठीक है। तो टेक कमांड के अंदर हमें क्या करना है कि जब हम, अ, यहाँ पर एस आर डॉट माइक्रोफोन कर रहे हैं तो इस चीज़ को हमें एक ट्राई कैच के अंदर रैप करना पड़ेगा, ये हमारी जिम्मेदारी है। तो जब हम रिकॉग्नाइज गूगल कर रहे हैं तो यहाँ से हम ट्राई कैच के अंदर चीज़ों को डालेंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर मैं ट्राई करूँगा और मैं यहाँ पर लिखूँगा एक्सेप्ट एक्सेप्शन एज ई और return some error occurred, sorry from JARVIS, ठीक है। Let's run it again.
Hello, I am Jarvis AI.
Hey Jarvis,
Some error occurred. Sorry from Jarvis.
Hey Jarvis,
Hi Jarvis.
Jarvis, why is this error occurring?
Jarvis, why is this error occur in?
तो ये यहाँ पर सुन रहा है बहुत बढ़िया तरीके से, और अब हमें करना सिर्फ ये है कि ये सुन रहा है और हमें प्रोसेस करना है इसको, चाहे हम OpenAI को दें, चाहे हम मैनुअली कुछ चीज़ों को प्रोसेस करें, ये हमें करना है खुद ब खुद, ठीक है। तो हमारे पास जो हमने बोला वो मिल जा रहा है, ठीक है। अब हमें करना क्या है, ये जो हमारी क्वेरी है वो हमें मिल जा रही है, ये हमारा जो टेक्स्ट है ये हमारी क्वेरी है, ठीक है। तो मैं इसको क्वेरी बोल देता हूँ, देखते हैं JARVIS ने रिकॉग्नाइज किया ये सब कि नहीं।
तो यहन पर सुन रहा है बेहद बैड ही आया तेरा एक से और एड हमन कन सर्फ या है कि या सुन रहा है और हमन प्रोसेस कर रहा है उसको चे हम ऐपन को दी चे हम मैन वाली कच चिजन को प्रोसेस करन या हमन।
गाइस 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 वीडियो छोड़ के मत जाना, वीडियो छोड़ के मत जाना, मैं इसको स्टॉप कर रहा हूँ, ठीक है। कई लोग ये ना कहीं क्या इतना लंबा कंप्लीट कौन सुन रहा है भाई, मैं वीडियो छोड़ के जा रहा हूँ, वीडियो छोड़ के मत जाना, बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें आने वाली हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने यहाँ पर वाइल ट्रू किया और इसके अंदर अभी मैं रिपीट में कमांड ले रहा हूँ, और अभी के लिए मैंने क्या किया, से क्वेरी कर दिया, क्वेरी लिया, ठीक है, और क्वेरी को ही दोबारा से कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, JARVIS को कुछ चीज़ें खुद ब खुद करवाऊंगा, ठीक है। जैसे कि कुछ चीज़ें तो ये मेरे लिए कर सकता है ना, जैसे कि ये यूट्यूब को ओपन कर सकता है, ठीक है। तो मैं एक काम करूँगा, यहाँ पर एक वेब ब्राउज़र नाम का एक मॉड्यूल होता है, मैं उसको इंपोर्ट करूँगा और यहाँ पर मैं सिंपली एक लिखूँगा, मैं कहूँगा इफ़ वेब ब्राउज़र, या फिर मैं लिखूँगा if, uh, open this site in, मैं कहूँगा query dot lower in query dot lower, तब क्या करो, अगर मैं ओपन साइट करूं इन क्वेरी डॉट लोअर, तब आप क्या करें, वेब ब्राउज़र डॉट ओपन कर दें और आप कहें, अ, जो भी साइट है, ठीक है, जैसे मैं कहूँ ओपन यूट्यूब,
वीडियो छोड़ के मत जाना, वीडियो छोड़ के मत जाना, मैं उसको स्टॉप कर रहा हूँ, ठीक है भाई।
अरे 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 अरे
लॉर्ड नाम है क्या इतना नंबर कंप्लीट कौन सुन रहा है भाई, मैच वीडियो छोड़ का जा रहा हूँ, ठीक है, सेक्ट हो रहा हूँ और क्या किया।
यार सही में स्टॉप नहीं हुआ था, मैंने स्टॉप किया था इसको, यार ये क्या चल रहा है। तो यहाँ पर मैं सिंपली लिखूंगा H T T P S colon double slash YouTube dot com, ठीक है। तो मैं वेब ब्राउज़र डॉट ओपन ये करूँगा और इसके बाद मैं से करूँगा और मैं यहाँ पर लिख दूंगा ओपनिंग यूट्यूब सर, ठीक है। और यहाँ पर मैं इस लाइन को ऊपर ले जाता हूँ और मैं इसको दोबारा रन करता हूँ।
Hello, I am Jarvis AI.
Jarvis open YouTube. और एक चीज़ और कि मुझे इसको भी लोअर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो मैं दोबारा से इसको कंट्रोल सी करके स्टॉप करूँगा, इनफैक्ट यहाँ से स्टॉप करूँगा और इसको दोबारा से रन करूँगा।
Hello, I am Jarvis AI.
Jarvis open YouTube,
Opening YouTube, sir.
oh yes that works, ठीक है। तो यूट्यूब तो यार ये यहाँ पर खोल रहा है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया बात है। अब यहाँ पर हम कुछ और वेबसाइट्स इससे खुलवाएंगे और ये काम मैं थोड़ा एक ऑर्गेनाइज तरीके से करवाना चाहता हूँ इससे। तो मैं कैसे करवाऊँगा इससे ऑर्गेनाइज तरीके से? मैं यहाँ पर ओपन यूट्यूब इन ये नहीं करूँगा, मैं यहाँ पर लिख दूंगा ओपन, इसको एक एफ स्ट्रिंग बनाऊंगा और यहाँ पर मैं लिखूंगा साइट, ठीक है, और मैं यहाँ पर लिखूंगा साइट्स इज इक्वल टू, यहाँ पे साइट्स की लिस्ट आएगी, ठीक है, और मैं यहाँ पर लिखूंगा साइट ज़ीरो और यहाँ पर आएगा साइट वन। अब आपको मैं दिखाता हूँ मैं कर क्या रहा हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पर मैं करूँगा फॉर साइट इन साइट्स और यहाँ पर आप देखो मैं क्या करूँगा कि इसको लिस्ट ऑफ लिस्ट बनाऊंगा। जो साइट ज़ीरो होगा वो होगा जैसे मान लो यूट्यूब है, ठीक है, और इसके बाद होगा H T T P S colon double slash W W W dot YouTube dot com, ये इसका यू आर एल होगा। एंड सिमिलरली मैं बहुत सारी वेबसाइट्स यहाँ पर ऐड कर दूंगा, जैसे कि मैं ऐड कर सकता हूँ विकीपीडिया, ठीक है, विकीपीडिया मैं यहाँ पर ज़रा राइट क्लिक करके सॉफ्ट रैप कर देता हूँ, विकीपीडिया मैं यहाँ पर लिख दूंगा और यहाँ पर मैं विकीपीडिया लिख दूंगा। फिर इसके बाद मैं विकीपीडिया विकीपीडिया मैंने लिख दिया यहाँ पर, कूल। इसको मुझे as a list of list बनाना है, तो लिस्ट ऑफ लिस्ट मैंने बनाया और ये भी एक लिस्ट है, कूल, अब सही है। तो कॉपी किया इसको मैंने यहाँ पर पेस्ट किया दोबारा से। इस बार मैं गूगल लेकर आऊँगा और आप बहुत सारी साइट्स को ऐड कर सकते हो, ठीक है, इट्स अप टू यू आप कितनी साइट्स ऐड करना चाहते हो। मैं इसको रन करूंगा दोबारा से, इनफैक्ट री रन करूंगा, stop and re run.
Hello, I am Jarvis AI.
Jarvis open Google.
Opening YouTube, sir.
Okay, तो एक गलती हो गई मेरी, ये अभी भी ओपनिंग यूट्यूब बोल रहा है, तो मुझे इसको यहाँ पर भी चेंज करना पड़ेगा, यहाँ पर भी साइट ज़ीरो करना पड़ेगा, जो कि मैं कर लूँगा, बहुत ईजी है, ठीक है। मैं यहाँ पर इसको एफ स्ट्रिंग बनाकर कर दूंगा और मैं इसको स्टॉप करूंगा, वरना जो मैं बोल रहा हूँ ये मुझे बोल के सुनाएगा दोबारा से।
Hello, I am Jarvis AI.
Jarvis open Wikipedia,
Opening Wikipedia, sir.
cool, that works, ठीक है। तो इसने विकीपीडिया भी खोल दिया। अब मैं इससे कोई भी साइट खुलवा सकता हूँ, एक कस्टम साइट खुलवा सकता हूँ, कुछ भी मुझे देखना है, जैसे कि मान लो मैं देखना चाहता हूँ एक, मान लो मैं पांच वेब पेजेस हैं जिनको देखता हूँ, जैसे सोशल मीडिया में मैं फेसबुक देखता हूँ, गूगल देखता हूँ, इंस्टाग्राम देखता हूँ, तो मैं इससे कह सकता हूँ कि JARVIS ओपन इंस्टाग्राम, और ये मुझे इंस्टाग्राम खोल कर दिखाएगा, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें हम इससे करवा सकते हैं और आप यहाँ पर जितनी मन चाहे जो साइट्स हैं वो ऐड कर सकते हैं। ज़रा एक काम करता हूँ, ये इसको यहाँ ले जाता हूँ डेस्कटॉप टू में, ठीक है, ताकि मैं ये कर सकूँ। इनफैक्ट मुझे पता है मैं थोड़ा सा टाइम वेस्ट कर रहा हूँ अभी आप लोगों का, लेकिन मैं जल्दी से यार इसको थोड़ा ऐसे करना पसंद करता हूँ। हाँ अब ठीक है, क्योंकि जो मेरा वेबसाइट है वो राइट साइड में रहती है हमेशा से, ठीक है, शुरू से मेरी आदत है। तो यहाँ पर देखो ये सुन भी रहा है, cool that works, ticket system, Wikipedia भी खोल दिया, सकता हूँ कुछ भी मुझे देखना, जैसे कि अच्छा मैं एक काम करूँगा अभी यहाँ पर, जैसे कि मैंने यहाँ पर इंग्लिश I N लिखा, ई एन I N लिखा था, अगर मैं इसको एच I I N लिख दूँ यानी कि हिंदी इंडिया कर दूँ, तो मैं देखता हूँ कि क्या ये रिकॉग्नाइज करेगा हिंदी को, तो ये भी मैं देखना चाहता हूँ। This is something that I want to see.
Hello, I am Jarvis AI.
Jarvis तुम कैसे हो? वाओ, ये हिंदी में टाइप कर रहा है, वाओ दिस इज अमेजिंग यार।
Hello, I am Jarvis AI.
Jarvis Hindi में टाइप करो, हिंदी में टाइप करो, वाओ। भाव नहीं वाओ कहा मैंने, इंग्लिश वाला वाओ। अब आप इस चीज़ को चेंज कर सकते हो कि लिसनिंग कब तक ये सुनेगा, आपको वेट कब तक करेगा। जैसे आपने एक सेंटेंस बोला तब कितना टाइम ये आपको दे, तो वो थ्रेशोल्ड्स वगैरह हैं जो कि मैंने बताया था, वो आर डॉट करके आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। जैसे हमने पॉज थ्रेशोल्ड यहाँ पर वन किया, आप पॉज थ्रेशोल्ड को जीरो पॉइंट सिक्स करके देख लो और इसको रीरन करके देख लो। फिर अभी मैं वेट कर रहा हूँ इसका, मैं काम करता हूँ यहाँ पर प्रिंट रिकॉग्नाइजिंग भी डाल देता हूँ। फिर एक बार इसने लिसन कर लिया तो मैं देखना चाहता हूँ रिकॉग्नाइज कितनी देर में कर रहा है।
Hello, I am Jarvis AI.
Hey Jarvis कैसे हो यार, JARVIS कैसे हो? ये देखो क्या क्या लिख रहा है, देखो JARVIS लिख रहा है, ये मैं नहीं लिख रहा हूँ, आप कहीं मेरे को बोलो, मेरे को मत बोलना गाइस, ठीक है। JARVIS कैसे हो, जानू नहीं JARVIS क्या क्या लिख रहा है, देखो JARVIS लिखना ही मैं नहीं लिख रहा हूँ, आप कहीं मैं मेरे को बोलो। <laughs> ठीक है यार बढ़िया, देखो JARVIS भी इसने ठीक से यहाँ पर प्रिंट कर दिया अभी, ठीक है बढ़िया। तो मैं एक काम क्यों ना करूँ, पॉज थ्रेशोल्ड हटाई क्यों ना दूँ, क्योंकि जीरो पॉइंट एट का बाय डिफॉल्ट है, तो उसको इसको हटाई देते हैं, ठीक है। आप इसको चेंज कर सकते हो बाय द वे, जस्ट बता रहा हूँ, और भी मैंने आपको बताया है कौन कौन से वेरिएबल्स आप लोग चेंज कर सकते हो, ठीक है। मैं वेट कर रहा हूँ, हाँ जो चीज़ मैंने बोली वो आएगी अब यहाँ पर। तो रिकॉग्नाइजिंग में भी थोड़ा टाइम लेगा, अगर आपने इसको कुछ बहुत ज़्यादा लोड इस पर डाल दिया है तो थोड़ा टाइम ले रहा है रिकॉग्नाइजिंग में। देखो इसने लिख दिया क्या क्या लिख रहा है, देखो JARVIS लिखना ही मैं नहीं लिख रहा हूँ, आप कहीं मेरे को बोलो, ठीक है यार बढ़िया, यहाँ पर सेंड कर दिया। ये मैंने रीड आउट किया था ऊपर वाला, इसने दोबारा से इसको रिकॉग्नाइज किया। चलो स्टॉप कर देते हैं अभी के लिए, ठीक है, इसको स्टॉप कर देते हैं क्योंकि आपके सीपीयू वगैरह पर भी लोड डालता है। मैं यहाँ पर अभी बहुत सारी चीज़ें चला रहा हूँ तो हाँ थोड़ा बहुत लोड तो है ही। इसके बाद हम इंपोर्ट करेंगे OpenAI को, ठीक है। अब यहाँ पर आप डेफिनेटली बहुत सारी वेबसाइट्स ऐड कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा यूट्यूब, मैंने यहाँ पर लिखा विकीपीडिया, मैंने यहाँ पर लिखा गूगल। आप अपना पर्सनल इंस्टाग्राम अकाउंट जो है वो खोल सकते हो। अगर आप लोग को नहीं पता कि इंस्टाग्राम अकाउंट खोलकर लॉगिन कैसे करते हैं तो वो भी आप करवा सकते हो। बाय द वे मैं आपको जस्ट बता रहा हूँ, ठीक है। वो कैसे करवाओगे आप लोग, वो आप करवाओगे वेब ड्राइवर नाम का एक पैकेज यूज़ करके, ठीक है। तो उस पर आप थोड़ी सी रिसर्च कर लेना। फिर इसके बाद आप इससे म्यूज़िक प्ले करवा सकते हो। म्यूज़िक कैसे आप प्ले करवाओगे, आप एक कोई भी एक फ़ाइल है उसको ओपन करवा सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर जल्दी से कोई फ़ाइल डाउनलोड कर लेता हूँ। जैसे मान लो मेरे पास यहाँ पर एक एम पी थ्री फाइल है, तो मैं एक काम करता हूँ, Download N C S songs M P three. तो यहाँ पर मैं देख रहा हूँ बस कि क्या मुझे कुछ मिल सकता है। पिक्साबे से मुझे एक म्यूज़िक मिल रहा है। Let's see if I can download this. Okay, तो ये रॉयल्टी फ्री म्यूज़िक है और मैं यहाँ पर इसको शो इन फाइंडर करूँगा और इसका जो एड्रेस है वो कॉपी कर लूँगा, ठीक है। और मैं जाऊँगा अब यहाँ पर, जैसे मान लो मैं टर्मिनल में जाता हूँ, ठीक है। टर्मिनल खोला मैंने, मैं यहाँ पर लिखूँगा C D slash user slash Harry slash downloads downloads slash ये ये इसका पूरा एड्रेस है, ठीक है। ये एड्रेस है इस एम पी थ्री फाइल का। तो कैसे इस एम पी थ्री फाइल को खोला जा सकता है, ठीक है। अगर यहाँ पर मान लो कहा गया if open music in query, अगर क्वेरी में ओपन म्यूजिक है तब आप क्या चाहोगे, तब आप चाहोगे कि म्यूजिक खुल जाए, ठीक है। और म्यूजिक किस तरह से खुले, आप चाहोगे कि जो music music path is equal to, ये म्यूजिक पाथ हो गया, ठीक है। एंड डेफिनेटली इसको मैं डबल कोट्स में डालना चाहता हूँ, म्यूजिक पाथ हो गया। अब मैं चाहता हूँ ये म्यूजिक प्ले हो जाए। अब ये म्यूजिक कैसे प्ले होगा, ये सिंपली यहाँ पर O S dot start file और म्यूजिक पाथ करके प्ले हो जाएगा। तो देखते हैं, ट्राई करते हैं इसको।
Hello, I am Jarvis AI.
Jarvis open music. Okay, तो यहाँ पर हिंदी कर रखा है मैंने लैंग्वेज को। सबसे पहले लैंग्वेज को इंग्लिश इंडिया करूँ, मैंने हिंदी इंडिया कर रखा है। आप अपनी लोकल लैंग्वेज भी ट्राई कर सकते हो वैसे, ये गूगल इंजन यूज़ कर रहा है तो आप गूगल से कोड देख लेना, गूगल कर लेना गूगल का कोड क्या है आपकी लैंग्वेज के लिए, एंड ट्राई आउट करना इसको।
Hello, I am Jarvis AI.
Jarvis open music, OS module has no attribute start file. Okay, तो this is pretty interesting. Start file is a function actually. Module OS has no attribute start file. Let's see what this means. तो यहाँ पर स्टार्ट फाइल एट्रीब्यूट नहीं है, यहाँ पर लिखा है कि ओके, तो तो ये यहाँ पर यूज़ नहीं कर सकते आप लोग अगर आप लोग मैक में हैं तो। ओके कूल, तो हम एक काम करते हैं, ये यूज़ करते हैं, ठीक है। इंपोर्ट सब प्रोसेसेस एंड अगर ये काम करेगा तो इसको ऑर्गेनाइज करके लगा देंगे ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये फाइल नेम है, इसको मैं म्यूज़िक पाथ कर देता हूँ,
Hello, I am Jarvis AI.
Jarvis open music.
चल गया, चल गया भाई, चल गया भाई, चल गया, चल गया भाई, ठीक है। तो अब ये कैसे काम कर रहा है इसको भी समझ लेते हैं। तो ये यहाँ पर ये क्या कर रहा है, opener is equal to open, ठीक है। तो यहाँ पर सब प्रोसेस डॉट कॉल में आप ओपन करते हो पहले और फिर ये करते हो। अब, अब मैं बताता हूँ ये कर क्या रहा है। अगर मैंने यहाँ पर ओपन करके, उप्स, कंट्रोल सी करना पड़ेगा, ओपन करके ये वाला पाथ डाल दिया तो ये खुल जाएगा। तो मैं ये काम ओ एस डॉट सिस्टम से भी करवा सकता था बाय द वे, कुछ इस तरह से। तो क्यों ना मैं चीज़ों को सिंपल ही रखूँ। कहाँ गए, कहाँ गया, कहाँ गया, ये है, कैसे स्टॉप होगा, हाँ क्यों ना मैं चीज़ों को सिंपल ही रखूँ और इसको ओ एस डॉट सिस्टम से ही करा लूँ, क्योंकि वो भी तो यही कर रहा है। तो मैं अगर यहाँ पर ओपन लिखूँ और यहाँ पर लिख दूँ म्यूज़िक पाथ और यहाँ पर इसको एफ स्ट्रिंग तो मैंने बना ही रखा है, ट्राई आउट कर लेता हूँ एक बार।
Hello, I am Jarvis AI.
Jarvis open music, it works, it works, ठीक है, बढ़िया यार, इट वर्क्स, अमेजिंग। तो हमने यहाँ पर दो तीन फंक्शनैलिटीज़ बना ली है। एक तो हमने यहाँ पर ये बना लिया है कि किस तरह से साइट्स को खोलना है, फिर हमने ये बना लिया कि किस तरह से एक म्यूज़िक खोलना है। अब आप इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो, देखो अपनी नीड्स के हिसाब से। आप कह सकते हो open this song, open that song, तो उस हिसाब से आप एक डायरेक्टरी में सर्च करवा सकते हो आप गाने, यानी कि गानों के नाम से डाल दो गानों को, सर्च करवा सकते हो आप। मतलब समझ लो आपके पास अब स्काई इज़ द लिमिट, अब स्काई इज़ द लिमिट यार, ठीक है। तो आपके पास कोई एक्सक्यूज़ नहीं है, आप, आप करवा सकते हो इससे सब कुछ, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अब यहाँ पर मैं क्वेरी में एक चीज़ और डालूंगा और मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि अगर ओपन या फिर what's the time, if the time in query, तब हम यहाँ पर डेट टाइम पैकेज को इंपोर्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा इंपोर्ट डेट टाइम, ठीक है। और डेट टाइम को इंपोर्ट करने के बाद मैं यहाँ पर टाइम बताऊंगा, ठीक है, जो भी टाइम हो रहा है। और टाइम मैं कैसे बताऊंगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा S T R F time is equal to date time dot S T R F, date time dot date time dot S T R F time. तो ये क्या करता है S T R F time? S T R F time एक फंक्शन है जो कि आप लोग को आपकी नीड्स के हिसाब से टाइम जो है वो सिंपली बता के देता है। तो मैं एक काम करता हूँ, डेट टाइम डॉट नाउ करूँगा और dot S T R F time करूँगा और इसके बाद मैं क्या करूँगा, आवर्स, मिनट्स और सेकेंड्स ले लूँगा, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिखूँगा परसेंटेज एच, और, और मैं डेट टाइम के साथ काफ़ी टाइम से काम कर रहा हूँ तो मुझे एकदम आइडिया है कि किस तरह से करना है। आप इसकी डॉक्यूमेंटेशन पे जाके देखोगे तो आपको पता चल जाएगा ये मैंने जो किया है ये आवर, मिनट और सेकंड में टाइम ही निकाला है, ज़्यादा कुछ बड़ी चीज़ नहीं की है। और अब मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, से कमांड का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पर लिखूँगा सर दी टाइम इज़, और यहाँ पर एस टी आर एफ टाइम को एज अ वेरिएबल यूज़ कर लेंगे, ठीक है। तो सिंपल सी चीज़ है। अब इससे टाइम पूछ लेते हैं एक बार। यार JARVIS चल रहा था, यानी कि वो सब कुछ सुन रहा था जो मैं बोल रहा था।
Hello, I am Jarvis AI.
Jarvis what's the time,
Sir, the time is 18 hours, 38 minutes, and 57 seconds.
समझ रहे हो आप गाइस, ठीक है। अब आप इसको ना थोड़ा सा और फन वे में भी करवा सकते हो, समझ रहे हो फन वे में कैसे करवाओगे।
जैसे कि अगर मैं इससे कहलवाना चाहता हूँ कि मैं इसको ज़रा स्टॉप करता हूँ, मैं इतना बच के इतना मिनट करवाना चाहता हूँ, तो मैं, ठीक है, मतलब बहुत ही अनप्रोफेशनल सा मैं आपको तरीका बता रहा हूँ टाइम कहलवाने का JARVIS से, बस मेरा यहाँ पर पर्पस आप लोग को बताना सिर्फ ये है कि कस्टमाइजेशन कितना ज़्यादा आपके हाथ में है। मैं अगर इससे हिंदी में कहलवाना चाहता हूँ सिंपल कि इतना बच के इतना मिनट, ठीक है, परसेंट एच मैंने कहा, ठीक है, और मैं इसको मैं यहाँ पर आर लिख देता हूँ और मैं यहाँ पर कंट्रोल डी करता हूँ और यहाँ पर उप्स कंट्रोल जेड करके इसको ऊपर ही ले जाता हूँ पहले, ऑल्ट शिफ्ट अप एरो की, अब कंट्रोल डी से इसको रेप्लिकेट करता हूँ और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मिनट्स जो है वो ले लूँगा, min is equal to percent M, ठीक है। Sir time is, time is hour बज के मिनट मिनट्स, ठीक है। और यहाँ पर ये करने के बाद इसको मैं रन करूँ अगर,
Hello, I am Jarvis AI.
Jarvis what's the time,
Sir, time is 18 badged 40 minutes.
मैं डबल जे कर देता हूँ, इसको री रन करता हूँ।
Hello, I am Jarvis AI.
Jarvis what's the time,
Sir, time is 18 badged 40 minutes. Hello, I am Jarvis AI.
Jarvis what's the time, Jarvis what's the time.
Sir, time is 18 badged 41 minutes.
तो ये बच के ठीक से बोल नहीं पा रहा है भाई, कैसे बोलेगा वो, ठीक है, इंडियन नहीं है वो, ठीक है। मैं इसको स्टॉप कर देता हूँ अभी यहाँ पर, और आप देख सकते हो सर टाइम is our बज के मिनट मिनट्स, ठीक है। अब मैं यहाँ पर एक चीज़ करवाना चाहता हूँ सिंपली, और ये एक एक्सपेरिमेंट सा समझ लो इसको, और आपको ये वीडियो में क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मैं आप लोग भी बताना चाहता हूँ मैं कैसे एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ, मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ मैं कैसे एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ।
Hello, I am Jarvis AI.
ये मेरे पास आ गया, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इसे कॉपी करके मैं इसको स्टॉप करूँगा और से और ये पेस्ट करूँगा। उप्स, मैं यहाँ पर लिखूँगा से और डबल कोट्स में I just want to see कि ये, मैं इसको कंट्रोल सी करता हूँ, मैं लिखूँगा से double quotes control V enter. Actually say this लिखूँ,
This. Hey.
ये हिंदी नहीं बोल पा रहा है Mac ओ एस, तो maybe I need to figure out कि कैसे मैं Mac ओ एस से हिंदी बुलवा सकता हूँ। मैं बस ये देखना चाहता था क्या ये हिंदी क्लियरली बोल पाता है कि नहीं, ठीक है। एनीवेज अभी के लिए हमने यहाँ तक बनाया, हमने इससे टाइम पूछा, हमने इससे कहा कि म्यूज़िक प्ले कर दो, आप अपने पसंदीदा म्यूज़िक प्ले करवा सकते हो इससे, बहुत सारी चीज़ें आप इससे करवा सकते हो, आप पर्टिकुलर साइट खुलवा सकते हो। इसके लिए मैंने एक बड़ा ऑर्गेनाइज्ड वे आप लोग को दिखाया। फिर इसके बाद और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि एक प्रोग्राम अगर आप लोग को खुलवाना है, जैसे मान लो आपको फेस टाइम यहाँ पर खुलवाना है इससे, ठीक है, तो मैं शो इन फाइंडर करूँगा फेस टाइम को, और ये यहाँ पर देखो एप्लीकेशंस में आ गया, और ये फेस टाइम कहाँ गया, फेस टाइम, ये है फेस टाइम, ठीक है। मैं राइट क्लिक करूँगा, न्यू टर्मिनल एट फोल्डर करूँगा, पी डब्ल्यू डी करूँगा, जिससे मुझे फेस टाइम का यहाँ पर जो ऐप है उसका जो सिंपली यू आर एल है, एड्रेस है, वो मिल जाएगा। मैं यहाँ पर लिखूँगा if open FaceTime in query simply O S dot system और ओपन, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है, सिंपल। एंड लेट्स सी कि ये काम भी करता है कि नहीं। सबसे पहले तो मुझे ये देखना पड़ेगा क्या फेस टाइम खुलता है। ओह यस, फेस टाइम खुल रहा है, बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया। क्या JARVIS फेस टाइम खोल पाएगा? Let's find out.
Hello, I am JARVIS AI.
JARVIS open FaceTime. अरे क्या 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 कर दिया मैंने, हिंदी में क्यों बुलवा रहा हूँ, इंग्लिश करो भाई लैंग्वेज को, मैं बार बार क्यों भूल जाता हूँ यार इतनी बेसिक सी चीज़।
Hello, I am JARVIS AI.
JARVIS open FaceTime, इसने खोला क्यों नहीं यार फेस टाइम? ओके, मैंने डॉट लोअर नहीं किया। I need to change this to Akola junior first time.
Hello, I am JARVIS AI.
ये थोड़ा सा अनोइंग है, तो let's make it JARVIS AI, और यहाँ पर मैं इसको रीरन करूँगा।
JARVIS AI.
JARVIS open FaceTime, JARVIS open FaceTime. यार मैंने JARVIS ओपन फेस टाइम किया, ओके, तो मुझे क्वेरी डॉट लोअर भी करना पड़ेगा, दोनों को लोअर केस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, बड़े स्ट्रगल्स हैं भाई।
JARVIS AI.
JARVIS open FaceTime, oh this works, hi guys, मुझे दूसरा एंगल से देखो और ये काम कर रहा है, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अब मैं और भी बहुत सारी चीज़ें कर सकता हूँ यहाँ पर, ठीक है। इनफैक्ट मैं एक ऐप्स का भी इस तरह से बना सकता हूँ, जैसे मैंने साइट्स का बनाया, तो फॉर ऐप इन ऐप्स ऐसे कर सकता हूँ। और जिस तरह से मैंने यहाँ पर ओपन फेस टाइम बनाया, मैं उसी तरह से मान लो बनाना चाहूँ अगर ओपन PyCharm, PyCharm तो खुला हुआ है, मे बी कुछ और, ठीक है। तो मान लो मैं खोलना चाहता हूँ ओपन पासकी, ठीक है, कैपिटल पासकी, और मैं यहाँ पर passkey dot app, let's see कि ये लोकेशन है भी यहाँ पर कि नहीं, पासकी है।
JARVIS AI.
JARVIS open passkey, JARVIS open P A S S K Y, अरे नहीं कर पा रहा ये, ओपन पास कर देता हूँ इसको।
JARVIS AI.
JARVIS open pass, JARVIS open pass, ये कह रहा है passkey dot app does not exist, why so? Passkey dot app does not exist. मैं अगर इसको न्यू टर्मिनल एट फोल्डर करूँ पासकी डॉट ऐप, अगर मैं पी डब्ल्यू डी करूँ तो ये pass P A double S, okay, तो स्लैश एप्लीकेशंस में है ये, ओके गॉट इट। तो मुझे इसका जो पाथ है वो ठीक करना पड़ेगा, ये स्लैश एप्लीकेशंस में, स्लैश सिस्टम में नहीं है।
Jarvis AI.
Jarvis open pass, okay खुल गया पास की, बढ़िया। तो ये हमारे सारे कमांड्स अभी सुन रहा है और अच्छे से काम कर रहा है, विच इज़ अमेजिंग यार, अमेजिंग। और I am pretty happy with how this turn out, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको भी फोर्स क्विट कर देता हूँ, पास की नहीं खोलना चाहता। और इस तरह से बहुत सारी एप्लीकेशंस खोली जा सकती हैं। मे बी आप इसको मैनुअली ना करें, एक लिस्ट बनाकर कर लें, आप इसको एक डिक्शनरी बनाकर कर लें, और फिर जिस तरह से हमने यहाँ पर साइट के लिए किया उस तरह से आप आइट्रेट कर सकते हैं, ठीक है। आई होप समझ में आया आप लोगों को यहाँ तक। अब हम लेवल को थोड़ा सा और बढ़ाएंगे, एक नेक्स्ट लेवल पर चीज़ों को लेकर जाएंगे, और अब हम OpenAI की शक्तियों का इस्तेमाल करते हुए चीज़ें बनाएंगे। And this part of this video is amazing. तो यहाँ से तो कहीं भी मत जाना अब आप लोग, ठीक है। सो गाइस, अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि OpenAI का इस्तेमाल करके JARVIS को किस तरह से और आगे ले जाया जा सकता है। तो ये रही OpenAI की वेबसाइट। अगर आप लोग को नहीं पता OpenAI क्या है, तो ये एक AI की कंपनी है। इनके पास चैट जीपीटी, जीपीटी फोर जैसे बड़े एडवांस मॉडल्स हैं। मुझे पता है आप लोग को मालूम है OpenAI क्या है, और हम लोग यहाँ पर आकर अब जल्दी से OpenAI पर लॉगिन करेंगे। तो पहला स्टेप मेरा होने वाला है OpenAI पर लॉगिन करना। तो मैं सिंपली यहाँ पर क्या करूँगा कि डेवलपर्स पर जाऊँगा, ओवरव्यू पर जाऊँगा, और यहाँ पर लॉगिन मैंने ऑलरेडी जैसे कि आप देख सकते हैं कर रखा है। अब मैं व्यू एपीआई कीज़ पर जाऊँगा। जब आप OpenAI पर साइन अप करते हैं तो आप लोगों को एटीन डॉलर्स मिलते हैं। आप अपने फ़ोन नंबर से साइन अप करें, एटीन डॉलर्स आप लोगों को यूज़ करने के लिए मिलते हैं। तो आप लोग सब फॉलो अलॉन्ग कर पाओगे। एक नया अकाउंट OpenAI का आप लोग बना लेना अगर आपने नहीं बना रखा है तो, और आपको एक नए अकाउंट के साथ एटीन डॉलर्स मिलते हैं। ये चीज़ चेंज हो सकती है, मे बी एटीन की जगह टेन हो जाए फ्यूचर में, लेकिन मिलते हैं एज ऑफ now मिलते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हो कि एक सीक्रेट की मैंने बना रखी है। सीक्रेट की को आपको सिंपली कॉपी करना है और इस सीक्रेट की से आप OpenAI के मॉडल्स को यूज़ कर सकते हो। अब आ जाओ OpenAI प्लेग्राउंड पर, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ OpenAI प्लेग्राउंड किस तरह से काम करता है। आपने सिंपली क्या करना है, जैसे मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ write an email to my boss for resignation, ठीक है। मान लो आप रिजाइन करना चाहते हो अपनी जॉब से, क्या ईमेल लिखोगे अपने बॉस को? आप यहाँ पर इसको रन कर सकते हो। मैं सबमिट करूंगा यहाँ पर, तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये मुझे एक रिस्पॉन्स जनरेट करके देगा। अब इसी चीज़ को मैं यहाँ पर किसी भी मॉडल से किसी भी पैरामीटर्स के साथ कर सकता हूँ, और मैं यहाँ पर व्यू कोड पर क्लिक करूंगा ना तो यहाँ पर मुझे यही चीज़ करने का Python कोड मिल जाएगा। मैं अपने PyCharm में आऊँगा और ये Python कोड यहाँ पर डाल दूंगा। तो मैं सिंपली यहाँ पर राइट क्लिक करके न्यू में जाऊँगा, मैं यहाँ पर राइट क्लिक करूँगा और न्यू में जाऊँगा और न्यू में जाने के बाद मैं सिंपली एक नई फाइल यहाँ पर बनाना चाहता हूँ। तो मैं Project फाइल्स में आकर यहाँ पर न्यू Python फाइल करूँगा और यहाँ पर मैं OpenAI test dot P Y नाम से एक फाइल बना लूँगा, ठीक है, और मैं इसको पेस्ट कर दूंगा। अब यहाँ पर आपको अपनी OpenAI की डालनी है, ठीक है, तो आप अपने एनवायरनमेंट वेरिएबल में OpenAI की डाल सकते हैं, ठीक है। अपना एनवायरनमेंट वेरिएबल सेट कैसे करेंगे आप लोग, आप लोग को मालूम है कैसे करना है, वरना आप लोग अगर एनवायरनमेंट वेरिएबल के चक्कर में नहीं पड़ना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, from config import API key, ठीक है। और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक कॉन्फिग डॉट पी वाई बनाऊँगा। मेरी API की गाइस बहुत बार लीक हो जाती है और मैं इस बार पूरी कोशिश करूँगा कि मेरी API की लीक ना हो, और मैं इसीलिए यहाँ पर अपनी OpenAI की डालूंगा। जैसे कि मान लो मैंने अगर यहाँ पर 45 डाला, मैं जस्ट आपको दिखाना चाहता हूँ, और मैंने अगर यहाँ पर प्रिंट करा API की तो यहाँ पर 45 आ जाएगा, ठीक है। और मैं यहाँ पर एग्जिट कर देता हूँ अभी, ताकि नीचे का कोड जो है वो ना चले, और मैं इसको रन कर देता हूँ। इसको मैं रन कर रहा हूँ।
Jarvis AI.
Actually मैंने राइट क्लिक करके रन करना है क्योंकि मैं OpenAI टेस्ट को रन करना चाहता हूँ। तो देखो 45 आ गया, ठीक है। तो यहाँ से मैं अपनी OpenAI की की को ला सकता हूँ, और मैं अब यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, OpenAI key is equal to API key कर दूंगा और यहाँ से ये जो एग्जिट और प्रिंट है ये हटा दूंगा। तो यहाँ पर मेरी API की आ जाएगी। अब मैं जल्दी से इस फाइल में अपनी API की डालता हूँ and then I will be back. तो मैं यहाँ पर एक टू डू लिख देता हूँ। मैं यहाँ पर लिखूंगा to do add your API key here. अब यहाँ पर ये टू डू लिखने का क्या फ़ायदा हुआ? टू डू लिखने का फ़ायदा ये हुआ कि आप लोग अपने कोड में जगह जगह टू डूज डाल सकते हैं। मेरे पास कुछ और टू डूज भी हैं जो कि मैं यहाँ पर डालना चाहूँगा। जैसे कि मैं यहाँ पर एक टू डू डालना चाहूँगा, add a feature to play a specific song, ठीक है। मैंने यहाँ पर एक टू डू डाल दिया। फिर मैं एक टू डू डाल सकता हूँ जिसमें कि मैं लिख सकता हूँ कि to do add more sites, add more sites, more sites, ठीक है, ऐड मोर साइट्स मैंने यहाँ पर कर दिया। और यहाँ पर हम क्या करेंगे कि टू डूज में आएंगे तो यहाँ पर मुझे जगह जगह टू डूज जो मैंने डाले वो मुझे दिख जाएंगे, जो कि एक PyCharm का फीचर है और ये कमाल का फीचर है। And this is one of the biggest reasons I use PyCharm, ठीक है। तो ये जो PyCharm का फीचर है काफ़ी कमाल का है, आप लोग इसको ज़रूर यूज़ करें। इससे आपको पता चलता है कि क्या क्या चीज़ें आप लोगों को करनी है अपनी एप्लीकेशन में फ्यूचर में, ठीक है। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, कॉपी करूँगा अपनी API की को और यहाँ पर पेस्ट करूँगा। एंड टॉकिंग अबाउट कॉपी, मैं आप लोग को एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आप यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट वी दबा सकते हो, और जैसे ही PyCharm में आप कंट्रोल शिफ्ट वी दबाते हो तो आप लोगों को आपकी क्लिपबोर्ड हिस्ट्री दिख जाती है। अब देखो ये चीज़ें मैंने कॉपी कर रखी थी और ये सारी मुझे दिख रही हैं अभी के अभी, ठीक है। तो आप जैसे कि देख सकते हो ये सब चीज़ें अभी हमने इन द पास्ट कॉपी करी है और यहाँ पर बहुत सारे जो आपके क्लिपबोर्ड के कंटेंट है वो दिखते हैं। एंड एक और फीचर मुझे यहाँ पर ये भी लगता है कि आप इसको एडिट कर सकते हो। जैसे कि आपने अगर ये क्लिपबोर्ड पे कॉपी किया तो एप्लीकेशंस को आप एप्लीकेशन कर सकते हो कॉपी करने के बाद, ठीक है। और इसको कॉपी करें आप और इसके बाद यहाँ पर कैंसिल करके आप इसको एप्लीकेशन कर सकते हैं, यानी कि आप इसको एक्सेस कर सकते हो एनी टाइम, ठीक है। एक काफ़ी कमाल का फीचर है ये PyCharm का। सो गाइज मैंने कॉन्फ़िग में अपनी एपीआई की डाल दी है और अब मैं इस कोड को चलाने वाला हूँ और मैं प्रिंट करने वाला हूँ रिस्पॉन्स को, ठीक है। हम रिस्पॉन्स को जनरेट तो कर रहे हैं पर प्रिंट नहीं कर रहे हैं। तो मैं OpenAI टेस्ट को रन कर रहा हूँ और जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो ये OpenAI टेस्ट नाम की फाइल रन हो रही है, ठीक है। तो अब आप देखो यहाँ पर इसने मुझे ये पूरा का पूरा जो ऑब्जेक्ट है वो दिया है, तो मैं इसको कॉपी करूँगा, ठीक है। और कॉपी करने के बाद मैं इसको यहाँ पर ज़रा पेस्ट करके थोड़ा देखूंगा कि यार इसमें क्या क्या है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि फिनिश रीजन स्टॉप, और यहाँ पर देखो टेक्स्ट दिया हुआ है, subject resignation, dear name, I am writing to inform you of my intention to resign from my current position at company. तो मैं इस चीज़ को क्या कर सकता हूँ, इस टेक्स्ट को मैं एक फाइल के अंदर डाल सकता हूँ। तो मुझे अब करना क्या है कि रिस्पॉन्स डॉट टेक्स्ट को मैं इसको ज़रा कमेंट आउट करता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पर Python का मल्टी लाइन कमेंट यूज़ करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पर जल्दी से यहाँ पर ट्रिपल सिंगल कोट्स का प्रयोग करूँगा, नॉट ट्रिपल बैकटिक्स। तो ट्रिपल सिंगल कोट्स का हम लोग यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे, triple single quotes and we should be good, yes. तो ये हमारे पास डॉट टेक्स्ट जो है वो हमें सेव करना है एक फाइल में, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम कहेंगे JARVIS से कि if if OpenAI, और मैं यहाँ पर डेफिनेटली डॉट लोअर लिखने वाला हूँ, डॉट लोअर, और आप यहाँ पर देखो PyCharm ने क्या किया, ऑटोमेटिकली मुझे यहाँ पर बता दिया कि जब भी मैंने डॉट लिखा तो इसने मुझे बता दिया कि आपकी स्ट्रिंग में ये ये मेथड्स अवेलेबल हैं। मैंने लोअर किया, इनफैक्ट ये जो कंट्रोल क्लिक भी हम कर पा रहे हैं ना यहाँ पर, ये भी PyCharm का फीचर है, डायरेक्टली ये लेकर जा रहा है आपको उस फाइल तक जहाँ पर ये चीज़ जो है आ, ये फंक्शन जहाँ पर मौजूद है, ठीक है। तो ये आप कंट्रोल क्लिक करेंगे सीधा वर्चुअल एनवायरनमेंट में पहुँचेंगे, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर वर्चुअल एनवायरनमेंट में ये फाइल जहाँ भी है वहाँ आप पहुँच रहे हैं, ठीक है। ऑल राइट, तो हम यहाँ पर लिखेंगे क्वेरी डॉट लोअर, और इसके बाद अगर OpenAI हुआ तो हम सिंपली क्या करेंगे, OpenAI को इग्नोर करते हुए, ठीक है, क्या करेंगे कि या मैं एक काम करता हूँ, मैं Artificial Intelligence इस तरह से करता हूँ, using artificial intelligence dot lower in query, और इसके बाद मैं सिंपली क्या करूँगा, जो भी क्वेरी होगी उसको OpenAI को दे दूंगा, ठीक है। तो मैं एक काम करूँगा कि इसको एक फंक्शन के तौर पर बनाऊंगा। तो मैंने यहाँ पर दो चीज़ें कॉपी करके पेस्ट करनी है। एक चीज़ तो ये है कि OpenAI को इंपोर्ट करना, जो कि मैंने ऑलरेडी कर भी रखा है यहाँ पर, बट उसी के साथ साथ मुझे अपनी एपीआई की भी इंपोर्ट करनी है। एंड मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि इस चीज़ को एक फंक्शन के अंदर डालने वाला हूँ। कंट्रोल सी कर लेता हूँ और मैं यहाँ पर सिंपली एक डेफ AI नाम से फंक्शन बनाऊंगा, जो कि सिंपली OpenAI का प्रॉम्प्ट लेगा, और मैं यहाँ पर prompt is equal to prompt कर दूंगा।
और यहाँ पर मैं प्रॉम्प्ट लिखूंगा और मैं रिटर्न करूंगा रिस्पॉन्स ज़ीरो डॉट टेक्स्ट, ठीक है, रिस्पॉन्स ज़ीरो और टेक्स्ट। और रिस्पॉन्स ज़ीरो क्यों किया, क्योंकि choices, sorry response choices zero dot text, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, response choices zero dot text. And you might want to you might want to wrap this inside of a try catch, ठीक है। क्यों? क्योंकि कभी कभी हो सकता है कोई चॉइस ही ना हो, तो ये एरर थ्रो कर सकता है। So that's again a to do, wrap this inside of a try catch block, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया wrap this inside of a try catch block and you will be able to see to dos here, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो। तो ये काफ़ी सही चीज़ मुझे लगती है PyCharm में, ठीक है। तो आप करंट फाइल में भी देख सकते हो कौन कौन से टू डूज हैं, सिर्फ करंट फाइल में अगर देखना चाहते हो तो, ठीक है। तो बढ़िया। अब यहाँ पर 70 लाइन नंबर में कोई प्रॉब्लम है, वो मैं यहाँ पर सारी प्रॉब्लम्स एक जगह पर देख सकता हूँ। तो ये क्या इंडेंट यहाँ पर ख़राब हो रहा है। हाँ, मैं डेफिनेटली एआई के थ्रू ये जो prompt is equal to query कर दूंगा, और जब मैं prompt is equal to query करूँगा तो डेफिनेटली ये ठीक से काम करेगा, ठीक है। तो मैं जल्दी से अभी इसको मिनिमाइज़ करता हूँ और ऊपर जो एआई वाला फंक्शन है कंट्रोल क्लिक करके वहाँ पर पहुँचता हूँ। तो मैंने यहाँ पर दाविंची यूज़ किया हुआ है मॉडल, आप इसको ट्वीक कर सकते हो, आप टेम्परेचर को ट्वीक कर सकते हो, मैक्सिमम टोकन्स को आप चेंज कर सकते हो। और जैसे ही ये क्या करेगा कि मुझे जो प्रॉम्प्ट है वो मुझे मिल जाएगा। जैसे ही मैं क्या करूँगा कि एक फ़ाइल में इसको सेव कर दूंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सब जल्दी से क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा if O S dot path dot exist और मैं यहाँ पर लिखूँगा OpenAI files. मैं यहाँ पर एक फ़ोल्डर बनाऊँगा OpenAI files के नाम से, या फिर आ, मैं मैं OpenAI files के नाम से ही बना लेता हूँ, ठीक है, एक फ़ोल्डर, या सिर्फ OpenAI के नाम से बना लेता हूँ। और मैं यहाँ पर OpenAI के नाम से एक जल्दी से फोल्डर बना लेता हूँ, new folder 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 directory OpenAI, ठीक है, कैपिटल ओ और ए आई, ठीक है। और इसके बाद मैं कहूँगा इफ़ नॉट, अगर ये डायरेक्टरी एग्जिस्ट नहीं करती है तो इस डायरेक्टरी को बना दो, O S dot make D I R, O S dot M K D I R OpenAI, ये यहाँ पर ये डायरेक्टरी बना देगा। और उसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा विद ओपन, और यहाँ पर मैं लिखूँगा let us से क्या लिखूँ, मान लो मैं यहाँ पर लिखने वाला हूँ, मान लो कोई भी एक ऐसी फाइल का नाम मैं जनरेट करना चाहता हूँ रैंडम, मान लो मैं रैंडम नंबर जनरेट करना चाहता हूँ, इंपोर्ट रैंडम, और मैं यहाँ पर लिखूँगा रैंडम डॉट रैंडेंट। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा प्रॉम्प्ट और इसके बाद लिखूंगा डैश लगाकर मान लो रैंडम डॉट रैंड इंट, और मैं एक रैंडम इंटीजर ऐसा जनरेट करूंगा जो कि काफ़ी बड़ा होगा और रैंडम होगा। Now again this is not something जो कि हमेशा यूनिक होगा। वन से लेके मान लो मैं इतने बड़े इंटीजर के बीच में कोई भी रैंडम इंटीजर ले रहा हूँ तो there is a very very high chance कि मैं इसको जो है ये जो होगा एक रैंडम इंटीजर जनरेट करेगा। But this is not the safest way to generate a random number. आप मे बी एक प्रॉम्प्ट का ऑटो इंक्रीमेंट चला सकते हो वन से लेकर, but I leave that to you, ठीक है। मैं यहाँ पर एस एफ लिखूंगा and I want to write to this file, तो मैं डब्ल्यू मोड में इस फाइल को खोलूंगा और मैं यहाँ पर लिखूंगा एफ डॉट राइट और मैं यहाँ पर लिख दूंगा text. Now what is text? Text एक स्ट्रिंग होगी जो कि इनिशियली एम्प्टी होगी। टेक्स्ट इज इक्वल टू एक एम्प्टी स्ट्रिंग, और टेक्स्ट में हम क्या करेंगे, सबसे पहले प्रॉम्प्ट लिखेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा टेक्स्ट इज इक्वल टू एक एम्प्टी स्ट्रिंग जिसमें हमारा प्रॉम्प्ट होगा OpenAI response for prompt, और ये रहेगा। और इसके बाद बैक स्लैश एन लगाकर मैं कुछ स्टार्स लगा दूंगा इस तरह से, और फिर बैक स्लैश एन दोबारा लगा दूंगा और एक और बैक स्लैश एन, और उसके बाद जो कंटेंट होगा वो मैं लिखने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पर जो भी मेरा ये रिस्पॉन्स डॉट टेक्स्ट होगा, मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि टेक्स्ट प्लस इक्वल्स टू और ये पूरा कर दूंगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि एक फ़ाइल यहाँ पर राइट हो जाएगी और उसके अंदर ये टेक्स्ट आ जाएगा। और ये जो प्रॉम्प्ट वाली फाइल है ना, ये मेरी OpenAI folder में होगी। तो मैंने OpenAI नाम का एक फोल्डर बनाया है, उसके अंदर ये सारी फाइल्स बनती जाएंगी। तो अब इसको टेस्ट करते हैं और देखते हैं कि चैट जीपीटी जैसा ही काम करेगा कि नहीं, और ये सेव करता जाएगा मेरे लिए चीज़ों को कि नहीं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, जैसे कि मैंने लिखा है यूजिंग Artificial Intelligence, अगर मैं यूजिंग Artificial Intelligence बोलूँ तो ये सिंपली ये प्रॉम्प्ट पकड़ा देगा किसको, ये सिंपली एआई को पकड़ा देगा ये प्रॉम्प्ट्स, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिंपली लिखूंगा, इनफैक्ट कहूँगा राइट क्लिक करके इसको रन करता हूँ पहले, Jarvis using artificial intelligence write a letter for my resignation. So guys, मैंने यहाँ पर जो है एक मिस्टेक कर दी, और वो ये है कि मैंने O S dot path dot exist की जगह O S dot path dot exits लिख दिया था। तो मैंने इसको अभी भी सही किया है and I think this should work now very well. अब इसको रन करते हैं।
Jarvis AI.
Hey Jarvis, write an email for resignation to a boss. तो अभी यहाँ पर इसने कुछ नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि मैंने यूजिंग Artificial Intelligence नहीं कहा। Jarvis using artificial intelligence write an email to a boss for resignation from an employee. इसने आधा Artificial Intelligence सुना, I don't know why, what's wrong. एक बार और ट्राई करता हूँ। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने इसको दो बार प्रॉम्प्ट्स ऐसे दिए जिसमें Artificial Intelligence था। जैसे कि मैंने इसको बोला using artificial intelligence write a resignation letter to a boss from an employee, और इसने ये लेटर लिख दिया। मैं आप लोग को यहाँ पर रैप करके दिखाता हूँ इसको, कितना बढ़िया लेटर इसने लिख दिया। तो आप देख सकते हो कि ये मेरे पास ऐसा टेम्पलेट सेव हो गया, मैं इसको कभी भी यूज़ कर सकता हूँ। अब एक चीज़ और, अगर आप लोग ये चाहते हो कि आपका जो ये प्रॉम्प्ट डैश करके इस तरह से ना आए फाइल नेम, तब आप कुछ इस तरह से कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक रैंडम इंटीजर जनरेट करके आपको बताया कि किस तरह से आप ये कर सकते हो। आप एक काम करो, आप कंट्रोल डी करो और डायरेक्टली प्रॉम्प्ट को ही बना दो, यानी कि प्रॉम्प्ट जो है ना आपका, प्रॉम्प्ट को ही फाइल नेम बना दो, या प्रॉम्प्ट के कुछ कैरेक्टर्स ले लेते हैं। मान लो थर्टी कैरेक्टर्स ले लेते हैं, जीरो कोलन थर्टी करूँगा, प्रॉम्प्ट एक स्ट्रिंग है, जीरो कोलन थर्टी मैंने किया, and dot T X T obviously, dot T X T. और अभी मैं यहाँ पर इसको ट्राई कर रहा हूँ दोबारा से, तो मैं इससे कहूँगा using artificial intelligence write a Python program, मैं कुछ इस तरह से बोलूँगा,
Jarvis AI.
Jarvis using artificial intelligence write a Python program to send emails using Gmail. Okay, और इसको मैं अभी स्टॉप करता हूँ और मैं देखूंगा यहाँ पर आया कि नहीं। अब आप देखो using artificial intelligence dot T X T आ गया, विच इज़ अ प्रॉब्लम। मैं आपको बताता हूँ why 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 is it a problem. मैं थर्टी कैरेक्टर्स शुरू के ना इग्नोर करने वाला हूँ, ठीक है, या फिर मैं एक काम करूँगा, प्रॉम्प्ट डॉट स्प्लिट करूँगा और मैं कहूँगा इंटेलिजेंस के बाद वाला ले लो, और ये थोड़ा सा फनी सा लगेगा आपको, but this is going to work very well. क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ पर प्रॉम्प्ट में इंटेलिजेंस बोला है, और मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, मैं वन से लेकर सारे ले रहा हूँ इंटेलिजेंस के बाद वाले और उनको कर रहा हूँ जॉइन, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा कि जो प्रॉम्प्ट डॉट स्प्लिट है इसको मैं कुछ इस तरह से जॉइन भी दे दूंगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर सिंगल कोट लगाना है जॉइन, और इसके बाद फाइनली this should work यार, I think this should work. तो मैं यहाँ पर सिंपली एक स्पेस से ज्वाइन कर दूंगा इसको, आ, या फिर मैं स्पेस से ज्वाइन करूँगा ही नहीं, मैं किसी चीज़ से ज्वाइन नहीं करूँगा, क्योंकि प्रॉम्प्ट डॉट स्प्लिट इंटेलिजेंस है ये वन टू, बाकी जितने भी यहाँ पर हैं वो मैंने स्पेस से ज्वाइन कर दिए, ठीक है, मतलब ब्लैंक से ज्वाइन कर दिए। I hope आप समझ गए क्या करेगा ये। क्या करेगा कि यूजिंग Artificial Intelligence के बाद वाला सारा स्ट्रिंग ले लेगा, ठीक है। बेसिक Python है, चलो ट्राई करते हैं।
Jarvis AI.
Jarvis using artificial intelligence write an email to a boss for salary increment. Okay, stop करता हूँ और देखता हूँ कि यहाँ पर कुछ आया कि नहीं। हम्म, शायद मैंने यहाँ पर यूजिंग नहीं बोल पाया सही से।
Jarvis AI.
Jarvis using artificial intelligence write an email from an employee to a boss for salary increment. और अब मैं इसको स्टॉप करूंगा और आप देखना यहाँ पर आ जाएगा। तो देखो, write an email from an employee to a boss for salary increment. Amazing यार, amazing. I think I think this works, ठीक है, this works. अभी यहाँ पर मुझे समझ में आ रहा है कि क्या चीज़ क्या है, ठीक है। तो मैं दो तीन इससे और जनरेट करवा लूँगा, यहाँ पर इसको डिलीट करता हूँ और आप लोग यहाँ पर देखो कि ये सेफ डिलीट करने को मुझे बोल रहा है, जो कि PyCharm का एक बहुत ही कमाल का फीचर है। ये सर्च करेगा कमेंट्स में और स्ट्रिंग्स में, और अगर ये फाइल मिलेगी तो आपको बताएगा कि यार ये फाइल जो आप डिलीट करने वाले हो ये ऑलरेडी मौजूद है, थोड़ा सेफली डिलीट करो, और आप ओके कर दोगे तो ये डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो जैसे कि आपने यहाँ पर देखा ये सेव डिलीट यहाँ पर PyCharm ने मुझे करके दे दिया, ठीक है। अब मैं कुछ और यहाँ पर जनरेट करने वाला हूँ, लेकिन उससे भी पहले एक छोटी सी चीज़ और करूँगा यार, और वो ये है कि मैं ये जो स्पेसेस है ना यहाँ से इंटेलिजेंस के बाद जो स्पेसेस आने वाली हैं उनको मैं हटाना चाहता हूँ। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, इसको डॉट स्ट्रिप भी कर दूँगा, डॉट स्ट्रिप, ठीक है, जिससे कि स्टार्टिंग की एंड की स्पेस चली जाएगी। अब मैं यहाँ पर कुछ चीज़ें जनरेट करता हूँ।
Jarvis AI.
Jarvis using artificial intelligence write a Python program to create star using turtle. Okay, तो यहाँ पर यूजिंग नहीं आ पाया, मैंने वेट नहीं किया।
Jarvis AI.
Jarvis using artificial intelligence write a Python program to create a star using turtle. Jarvis using artificial intelligence write a Python program to send email using Gmail. Jarvis write an essay on sports. Actually मैंने थोड़ा इसको टाइम नहीं दिया। Jarvis write an essay on sports, मैंने यूजिंग Artificial Intelligence नहीं बोला, माई बैड। ओके, तो इस बार ये वाला प्रॉम्प्ट चला जाएगा। क्यों चला जाएगा? क्योंकि इसमें यूजिंग Artificial Intelligence है, ठीक है। तो अभी मैं इसको स्टॉप करता हूँ, देखता हूँ यहाँ पर क्या क्या। और देखो इन माई बैड करके आ गया, और ये देखो यहाँ पर आ, इसने जनरेट भी कर दिया मेरे लिए। तो यहाँ पर देखो राइट अ Python प्रोग्राम, ये भी कर दिया इसने स्टार, फिर ये इसने ये भी जनरेट कर दिया। तो इस तरह से आप बहुत सारी चीज़ें बोल सकते हो सिर्फ मुंह से, और ये सब चीज़ें जनरेट करा के रख सकते हो और बाद में इनको देख सकते हो ये सेव हो रही है आप लोगों के लिए, ठीक है। यानी चैट जीपीटी से भी बेहतर। हाँ, चैट जीपीटी भी सेव करता है, I know that, but again यहाँ पर ये आपके अपने कंप्यूटर पर ये डेटा आपका है, आप कैसे भी लेके जाओ, कहीं भी लेकर जाओ, चैट जीपीटी का डेटा चैट जीपीटी पर ही मिलेगा। इसका डेटा आप जैसे मन चाहे जहाँ मन चाहे मूव कर सकते हो, ठीक है। सो अब मैं यहाँ पर करने क्या वाला हूँ, एक चैट के लिए भी फंक्शनैलिटी बनाऊंगा जिससे कि आप लोग कुछ इस तरह से बात कर सकें JARVIS से अगर आप बोर हो रहे हैं तो, ठीक है। एंड ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा एल्स। मैंने यहाँ पर if elif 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 में इसको रैप किया है, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा एल्स, और इसके बाद मैं लिखूंगा कि एक चैट नाम से फंक्शन बनाओ जो कि क्वेरी लेता हो, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ और मैं यहाँ पर चैट नाम से फंक्शन बनाऊंगा और मैं यहाँ पर डेफ लिखूंगा और ये क्वेरी लेगा। अब मैं एक प्लगइन के बारे में आप लोगों को यहाँ पर इंट्रोड्यूस कराना चाहता हूँ। तो आप लोग अगर सेटिंग्स में जाएंगे और सेटिंग्स में जाने के बाद आप लोग प्लगइन्स में जाएंगे और आप यहाँ पर लिखेंगे A W S tool kit, तो आप लोगों को यहाँ पर ये A W S tool kit मिल जाएगी। आप इसको इंस्टॉल कर लेना। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है क्योंकि मैं इसको यूज़ करता हूँ और ये एक बहुत अच्छा ऑल्टरनेटिव है उन सारे पेड टूल्स का जो कि आप लोगों को कोड कंप्लीशन के लिए काफ़ी हेफ्टी अमाउंट चार्ज करते हैं। कोड विस्परर AWS की तरफ से JetBrains के साथ बहुत अच्छी तरह से काम करता है और आप लोगों को मज़ा आ जाएगा यूज़ करके। मैं कंट्रोल क्लिक करके आप लोग को यहाँ पर दिखाता हूँ, आप देख सकते हो कि जो कोड विस्परर है आप लोग फ्री में यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो कोड विस्परर को फ्री में कैसे यूज़ करना है ये भी मैं आप लोगों को बताऊँगा। अभी आप इसको ओके करें और ओके करने के बाद आपने सिंपली क्या करना है, यहाँ पर A W S tool kit में आना है और इसके बाद डेवलपर टूल्स में आना है और यहाँ पर कोड विस्परर जैसे कि मुझे यहाँ पर लिख कर आ रहा है A W S builder I D connected. आपने क्या करना है कि अपनी एक बिल्डर आईडी कनेक्ट करना है। जब आप इसको एक्टिवेट करेंगे, डबल क्लिक करेंगे इसको स्टार्ट करने के लिए, तब आपको ये लॉगिन मांगेगा। आप बस सिंपली स्टेप्स फॉलो करते हुए लॉगिन कर लेना, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर जल्दी से दिखाता हूँ कि कैसे इसको यूज़ करना है। अब देखो ये इंटेलिजे के लिए यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं और मैं आपको बताता हूँ करना क्या है जल्दी से, क्योंकि मैंने किया है। आप यहाँ, यहाँ पर आएंगे डेवलपर टूल्स में तो आपको डबल क्लिक करना पड़ेगा स्टार्ट में आकर। जैसे आप double click करेंगे तो आपको ये एक पर्सनल ईमेल आईडी से साइन अप करने को बोलेगा।
Use a personal
ये आपका ए डब्ल्यू एस अकाउंट नहीं है, अमेजॉन अकाउंट नहीं है, ये A W S builder I D है जो कि आप अपनी ईमेल से बना सकते हो। सिंपल प्रोसेस है अकाउंट बनाने का, अपना ईमेल डाल देना यहाँ पर, फिर उसके बाद आपके ईमेल पे कोड आता है, वो कोड डाल देना यहाँ पर, नाम डालने के बाद एंड फाइनली वेरिफिकेशन कोड डालने के बाद आपने करना क्या है कि आ, आपको एक पासवर्ड बनाना है एंड इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा। ये वीडियो आप लोग देख लेना, अगर आप लोगों को ये वीडियो का लिंक चाहिए तो मैं कोड में डाल देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर कहीं ना कहीं डाल देता हूँ कोड में। इनफैक्ट मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, ठीक है। ये अमेज़ॉन की तरफ से है और ये इसका फ़ायदा क्या है ये भी मैं आपको बताता हूँ। इसका फ़ायदा आपको ही है और फ़ायदा क्या है कि एब्सोल्युटली फ्री आपको ये देखने को मिलेगा। मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने इसको रिज्यूम किया ऑटो सजेशंस को, मैं एंटर मारूंगा, ये मुझे सजेशंस देना स्टार्ट कर देगा। मान लो मैं यहाँ पर चैट लिखता हूँ, इनफैक्ट ये देखो इसने पूरा का पूरा कोड ही जनरेट कर दिया। जैसे मैंने एंटर मारा, मैंने वेट किया इसका, तो ये क्या करेगा, देखो नीचे कोड विस्परर ये लिख कर आ रहा है, ऐसे गोला गोला घूम रहा है। अगर आप लोग को नहीं दिखा तो मैं दिखाता हूँ, ये देखो यहाँ पर देखो आप, देखो कोड विस्परर ने अपना काम कर दिया। मैं एंटर मारूंगा, कोड विस्परर अभी इंतज़ार कर रहा है, इनफैक्ट कोड जनरेट कर रहा है, ठीक है। मैं वेट कर रहा हूँ कोड विस्परर, और ये देखो यहाँ पर इसने ये कोड जनरेट किया है, ठीक है। तो मैं अभी कोड विस्परर की सजेशंस जो हैं वो दूसरी भी ले सकता हूँ। मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ write a program to use OpenAI key, ठीक है। मान लो मैंने एक बहुत ही रैंडम सी चीज़ डाली, देखो यहाँ पर ये इसने लिखना शुरू कर दिया, ठीक है। अब मान लो मैं इसको टैब दबाऊँ तो देखो नीचे कोड विस्परर जनरेट करना शुरू कर रहा है चीज़ों को, देखो देख रहे हो आप लोग। और ये देखो ये इसने कोड जो कि आपका और भी टूल्स करते हैं वो इसने जनरेट करना स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। तो मैं सिंपली यहाँ पर क्या करूँगा अभी कि कोड विस्परर को यूज़ नहीं करूँगा, मैं इसको सिंपली पॉज कर दूंगा, ठीक है। आप इसको लेकिन यूज़ करना थ्रू आउट the project. मैंने इसको यूज़ नहीं किया क्योंकि मैं लर्निंग एक्सपीरियंस बहुत ही ट्रांसपेरेंट रखना चाहता था आप लोगों के साथ, चीज़ें ऐसी लिखना चाहता था जो कि आप लोग को समझ में आए। मैं नहीं चाहता था कोड विस्परर आधे से ज़्यादा काम कर दे, लेकिन एक्चुअल में कर देगा अगर आप लोग यूज़ करेंगे तो, ठीक है। तो इसको पेस्ट करते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर हमने simply text is equal to ये किया हुआ है। इस बार हम लोग ये नहीं करेंगे, हम सिंपली क्या करेंगे, जो हमारा प्रॉम्प्ट होगा वो कुछ इस तरह से होगा कि हैरी ने बोला, यानी कि हैरी ने बोला, क्या बोला, हैरी ने बोला जो भी प्रॉम्प्ट है वो, तो JARVIS क्या बोलेगा, व्हाट विल JARVIS से, ठीक है। ये हमें ऑटो कंप्लीट करवाना है और ये ऑटो कंप्लीट हमें करवाना है ग्लोबली, ठीक है। तो मैं एक काम कर सकता हूँ, एक ग्लोबल चैट चला सकता हूँ यहाँ पर, ठीक है। और वो जो हमारा चैट वेरिएबल होगा वो एक, जैसे मान लो कुछ इस तरह से रहेगा, chat is equal to blank, ठीक है, कुछ इस तरह से रहेगा। और आप यहाँ पर देख सकते हो हैरी ने कुछ कहा, फिर JARVIS कुछ कहेगा, और मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, लिखूंगा chat plus equals to this, ये ये एफ स्ट्रिंग, ठीक है, ये एफ स्ट्रिंग, और ये हमारी जो है यही हमारा प्रॉम्प्ट होगा। अब आप लोग देखना मैं यहाँ पर कर क्या रहा हूँ, आप लोग कहोगे यार ये कर क्या रहा है, और मैं इसका नाम चैट एस टी आर कर देता हूँ। डेफिनेटली ये काम इसलिए किया मैंने क्योंकि चैट हमारे फंक्शन का नाम भी है, मैंने चैट एस टी आर यूज़ किया। अब यहाँ पर ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है unresolved reference chat S T R, ठीक है। तो यहाँ पर चैट एस टी आर ब्लैंक है, क्वेरी और चैट एस टी आर मैं लेना एक्सेप्ट करूँगा यहाँ से, और ये जो चैट एस टी आर है मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, चैट एस टी आर को हम पास भी कर देंगे। इनफैक्ट एक काम करते हैं, चैट एस टी आर को ग्लोबली हम, मैं इसको ज़रा कंट्रोल जेड करता हूँ, चैट एस टी आर को हम ग्लोबली ही क्यों ना राइट करें, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा ग्लोबल चैट एस टी आर और यहाँ पर प्रॉम्प्ट हमारा चैट एस टी आर हो गया, ठीक है। तो फाइनली हम क्या करेंगे कि ये हमारा प्रॉम्प्ट होगा, जैसे मान लो अभी chat S T R blank string है तो ये मेरा प्रॉम्प्ट होगा। हैरी ने जो भी प्रॉम्प्ट दिया है, इनफैक्ट क्वेरी बोलना चाहिए मुझे, जो भी क्वेरी दी है, जैसे मान लो हैरी ने कहा हे हाउ आर यू, तो JARVIS क्या कहेगा, ये OpenAI हमको बताएगा, और जो OpenAI हमको बताएगा उसको हम रिटर्न करेंगे सिंपली। तो ये text plus is equal to ना करके हम क्या करेंगे, रिटर्न करेंगे इसको। रिटर्न क्या करेंगे, इसका रिस्पॉन्स रिटर्न करेंगे, और रिस्पॉन्स को तो रिटर्न करेंगे लेकिन जो हमारा चैट वेरिएबल है उसको हम और अच्छा बना देंगे। तो हम यहाँ पर सिंपली क्या करेंगे, chat S T R plus equals to क्या होगा, chat S T R plus equals to क्या होगा, chat S T R plus equals to हो जाएगा, एक तो हमारा जो चैट एस टी आर में है वो तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन हैरी ने क्या कहा, JARVIS ने क्या कहा, ठीक है। तो प्लस इक्वल्स टू सबसे पहले हम ये रिस्पॉन्स डालेंगे, तो ये सबसे पहले रिस्पॉन्स आएगा हमारा, और ये रिस्पॉन्स के बाद क्या आएगा, मैं इनफैक्ट एक काम करता हूँ, यहाँ पर सिंगल सिंगल कोट्स यूज़ करता हूँ। सिंगल कोट मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि डबल कोट्स की एफ स्ट्रिंग हमने बना रखी है, तो सिंगल कोट हम लोग यूज़ कर रहे हैं। और आप यहाँ पर देखो मैंने ये किया और इसके बाद मैं बैक स्लैश एन कर दूंगा, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे बेसिकली होगा क्या, मैं आपको बताता हूँ इससे होगा क्या। मैं आपको यहाँ पर प्रिंट करके दिखाता हूँ चैट एस टी आर को, ठीक है। और अब आप लोग देखना यहाँ पर क्या होगा जब मैं JARVIS चलाऊंगा।
JARVIS AI.
JARVIS how are you. Okay, तो मैं इसको स्टॉप करता हूँ और अभी इसको थोड़ा एनालाइज करते हैं। तो हम यूज़र ने कहा JARVIS how are you doing, ठीक है। हैरी ने कहा JARVIS how are you, JARVIS ने कहा I am doing well Harry how are you. Harry ने कहा JARVIS how are you, JARVIS ने फिर से कहा I am doing well Harry how can I help you, ठीक है। तो इस तरह से JARVIS हमसे बात करेगा। बस अब मुझे करना क्या है ना, यहाँ पर से फंक्शन चलाना है, ठीक है। तो जो, जो भी JARVIS कह रहा है ना वो मुझे से करवा देना है बस, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जो प्रिंट कर रहा हूँ ना ये इसको से कर दूंगा ऐसे इस तरह से, से से रिस्पॉन्स चॉइसेस जीरो टेक्स्ट, ठीक है। अब इसको ट्राई आउट करते हैं दोबारा से।
JARVIS AI.
JARVIS how are you,
I'm doing well, thank you for asking. How are you today?
JARVIS I am good.
That's great to hear. Is there anything I can do for you today?
JARVIS what was the day on seventh May 2002?
The date was Thursday, May 7th, 2002.
JARVIS my name is Harry.
Yes, Harry?
JARVIS remember these numbers 99273.
Yes, I have remembered the numbers 99 to 73.
JARVIS now tell me how are you?
I'm doing well, thank you for asking. How can I help you?
JARVIS tell me the number I just told you.
The numbers you asked me to remember were 99 to 73.
JARVIS I am feeling lonely, please talk to me.
Of course, Harry. Would you like to talk about anything in particular?
JARVIS I want to talk about fruits.
All right, let's talk about fruits. What would you like to know?
Tell me which is your favorite fruit.
My favorite fruit is mango. What about you, Harry?
Wa- watermelon.
What is your favorite fruit?
My favorite fruit is watermelon, JARVIS.
That's great. Watermelon is a delicious and refreshing fruit.
JARVIS, how to change voice in Windows?
To change the voice in Windows, you can go to Settings, Time and Language, Speech, Text to Speech. From there, you can select a different voice and customize the various settings.
Wow guys, nice यार, नाइस। आई होप कि मैंने आपको बोर नहीं कर दिया JARVIS से बात करते वक्त। तो इस तरह से हम अब क्या करेंगे, जल्दी से ऊपर आएंगे और ये जो मैंने यहाँ पर प्रिंट स्टेटमेंट्स लगा रखे हैं ना, इनको मैं हटाऊंगा। मैं चैट स्ट्रिंग को प्रिंट नहीं करना चाहता, जिसमें आपको दिखा रहा था कि किस तरह से हमारी जो ये चैट है ये कुछ इस तरह से ये हो सकती है। अब मैं एक चीज़ और करूँगा, मैं यहाँ पर दो एलिफ्स डाल सकता हूँ। एक तो एलिफ डाल सकता हूँ क्विट करने के लिए, ठीक है। मैं इनफैक्ट टू डूज डाल दूंगा, यहाँ डाल ही देता हूँ यार। मैं एलिफ डालूंगा और यहाँ पर JARVIS क्विट और JARVIS क्विट डॉट लोअर कर देता हूँ और इनक्वेरी डॉट लोअर और मैं यहाँ पर एग्जिट चला दूंगा। और अगर मैंने कहा JARVIS reset chat, in fact reset chat लिखता हूँ, तब हम क्या करेंगे, सिंपली, अ, चैट एस टी आर को ब्लैंक बना देंगे, ठीक है। तो लेट्स सी कि ये काम कर रहा है कि नहीं, ठीक है।
JARVIS AI.
JARVIS how are you, तो यार JARVIS ने बोलना ही बंद कर दिया यार, ये क्या चल रहा है। एक्चुअली मैंने एक मिस्टेक कर दी कि मैंने यहाँ पर एलिफ ये पूरा कंप्लीट नहीं किया, तो मैं इसको कंप्लीट करता हूँ। और मैंने यहाँ पर एक वेरिएबल भी लगा दिया है, इनफैक्ट प्रिंट स्टेटमेंट भी लगा दिया है, प्रिंट चैटिंग, ताकि जब भी चैटिंग कर रहे हैं तो पता चल जाए। तो इसको टेस्ट करते हैं।
JARVIS AI.
JARVIS how are you, JARVIS,
I'm doing well, thank you for asking. How about you?
JARVIS remember number 9,
Number 9 is the square root of 81.
JARVIS remember this number, I will ask you again.
I have stored the number in my memory. What would you like to do with it?
JARVIS reset chat,
I have reset the chart. Is there anything else I can do for you?
JARVIS reset chat, JARVIS now tell me the number.
The number is 8.
तो ये गलत नंबर बता रहा है, ठीक है। तो हमने चैट को रीसेट कर दिया इसलिए ये गलत नंबर बता रहा है। इनफैक्ट मैं एक काम करूंगा, इसको दोबारा से रन करके आप चेक कर सकते हो कि जो आपका चैट एस टी आर है वो क्या आ रहा है, ठीक है। आप चैट एस टी आर को चेक कर सकते हो। मैं इसको दोबारा रन करूंगा।
JARVIS AI.
JARVIS how are you,
Hello Harry, how may I help you?
how are you JARVIS?
I am well, thank you for asking. How are you?
JARVIS I am good, what is your name?
My name is JARVIS. I am an AI assistant created by Tony Stark.
JARVIS change your name to Shubham.
I'm sorry, Harry, I can't change my name.
<laughs> JARVIS when is your birthday?
I don't have a birthday, Harry. I was created on April 15, 2020.
JARVIS reset chat. JARVIS what did I just ask you?
You asked me what you just asked.
Jarvis, what did I ask?
You asked me what you asked.
Okay so guys आप देख सकते हो कि ये भूल गया, ठीक है। तो रीसेट चैट करने से चैट रीसेट हो जा रही है। तो कभी भी आपने कुछ बातें करी JARVIS से और उसके बाद आप चाहते हो कि ये भूल जाए तो आप बुला भी सकते हो। It's as simple as that. तो यार I hope कि आप लोगों को मज़ा आया JARVIS बनाने में। अब मैं यहाँ पर कुछ टू डूज़ आप लोगों को बताना चाहूँगा जो कि आप JARVIS के साथ कर सकते हो। JARVIS एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ बन सकता है आप लोगों के लिए, और आप लोग वेदर इससे पता लगा सकते हो और वेदर आप चैट जीपीटी से पता मत लगाना, OpenAI से पता मत लगाना, क्योंकि OpenAI के पास जो डेटा है वो 2021 तक का है और उसके रिस्पॉन्सेस उन्हीं पर आधारित होते हैं। तो आप लोग क्या करो कि सिंपली चैट जीपीटी से ना पूछते हुए एक वेदर एपीआई का इस्तेमाल करो, और मैं आप लोगों को एक अच्छी सी वेदर एपीआई रिकमेंड कर ही दूंगा। तो वेदर एपीआई मैंने इस चैनल पर भी बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं। वेदर एपीआई हमने देखना वहाँ पर कौन सी यूज़ की हुई है, जो भी यूज़ की हुई है आप बिल्कुल उसी तरह से, I think मैंने ये वाली यूज़ की हुई है। आप लोग, ये फ्री है by the way, it's not paid, basic usage के लिए फ्री है। तो आप बेसिक यूजेज के लिए अपना Project सिर्फ खड़ा करने के लिए बना सकते हो, यूज़ कर सकते हो इसको। फिर आप पूछोगे कि what's the weather in Delhi India, ये आपको बता देगा, ठीक है। एक ये यूज़ केस हो गया। फिर एक दूसरा यूज़ केस जो मैं बताना चाहता हूँ वो है न्यूज़ एपीआई। न्यूज़ एपीआई एक बहुत ही बढ़िया कमाल की न्यूज़ एपीआई है जो कि आपको लाइव न्यूज़ देती है। तो आप JARVIS से कह सकते हो कि भाई मुझे करंट अफेयर्स बताओ। आप JARVIS को कुछ पर्टिकुलर स्पोर्ट्स या फिर कोई एक पर्टिकुलर let us से पॉलिटिक्स या फिर आप किसी और चीज़ में अगर रुचि रखते हैं तो उससे रिलेटेड न्यूज़ फेच करने को बोल सकते हैं। ये एक चीज़ हो गई। उसके बाद आप और भी बहुत सारी चीज़ें जो कि शायद आप मैनुअली करते हो वो JARVIS से करवा सकते हो चैट जीपीटी का यूज़ करके। चैट जीपीटी की अपनी एपीआई भी है बाय the way, मैंने बहुत सिंपल मॉडल यूज़ किया है। आप OpenAI को और एक्सप्लोर कर सकते हो, इन पैरामीटर्स को ट्वीक कर सकते हो और फिर आप देखना इसकी शक्तियाँ कितनी ज़्यादा बढ़ जाएंगी और आपको भी मज़ा आएगा यूज़ करने में। सो गाइज I hope कि आप लोगों को मज़ा आया इस Project को बनाते वक्त। मेरा इस Project को बनाने का उद्देश्य ये था कि आप लोग एक बेसिक समझो OpenAI कैसे काम करता है ये समझो, और उसी के साथ साथ आप लोग ये समझो कि किस तरह से अलग-अलग चीज़ों का इस्तेमाल करके वॉइस कंट्रोल्ड इनपुट यूज़ करके बैठे बैठाए काम करवाया जा सकता है। चैट जीपीटी, OpenAI और ये जितने भी मॉडल्स हमने यूज़ किए हैं उनको प्रयोग में लेते हुए। बहुत सारे लोगों को इंस्टॉलेशन के टाइम पर प्रॉब्लम आएगी या हो सकता है किसी एक पर्टिकुलर फीचर को लेकर प्रॉब्लम आए। मैं कोशिश ये करूँगा कि पिन कमेंट में बिल्कुल मेंटेन रखूँगा चीज़ों को, और जितने भी रेफरेंसेस वगैरह रहेंगे जैसे कि पाई ऑडियो से रिलेटेड एरर्स उनको कैसे सॉल्व करना है, Mac OS में अगर आप हैं, बहुत सारे लोग मुझे पता है ये सवाल पूछने वाले हैं कि Windows का सेव फंक्शन कैसे बनेगा जबकि वो आपसे सिर्फ एक गूगल सर्च दूर है। उसके बाद भी लोग पूछेंगे, बट अगेन मैं भी आप लोगों को अच्छे स्टैक ओवरफ्लो के जो लिंक्स हैं या फिर जो भी प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले लिंक्स हैं वो पिन कमेंट में डाल के देने वाला हूँ।
आप इसको अलग लेवल पर लेकर जाओ, इसमें कुछ नए फीचर्स ऐड करो और अपने Project को यूनिक बनाओ, क्योंकि अगर आपका Project भी दूसरे लोगों के Project जैसा है तो शायद आपके Project को उतनी अच्छी नज़र से नहीं देखा जाएगा जितना आपकी Project को तब देखा जाएगा जब आपका Project काफ़ी यूनिक है। आप कुछ चीज़ें ऐसी डालो जो कि शायद मैं भी नहीं सोच पाया, कुछ चीज़ें ऐसी डालो जो कि शायद यूज़फुल बहुत ज़्यादा है और है बहुत सिंपल। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हमको मिल जाएंगी और जो सबसे ज़्यादा यूज़फुल चीज़ होती है वो सबसे ज़्यादा simple most of the cases में मैंने देखा है होती है। तो आप लोग उस तरह की चीज़ें ढूंढो और लोगों के का जो काम है अगर आपने आसान बना दिया है इस Desktop Assistant से, जैसे कि आप किसी को भी दे सकते हो, आप एक ऐसे इंसान को दे सकते हो जो कि स्टॉक मैनेज करता है, वो मुंह से बोलेगा कि भाई ये चीज़ स्टॉक में ऐड करो, ये चीज़ स्टॉक से रिमूव करो और काम हो जाएगा। तो बहुत अच्छा है उसके लिए, वो बैठे बैठाए, अ, सिंपली वॉइस कमांड देकर ये सारे काम करवा सकते हैं। आप अपने घर की लाइट्स कंट्रोल कर सकते हो एलेक्सा वगैरह यूज़ करके, बहुत सारी चीज़ें जो की जा सकती हैं गाइस। मैं यहाँ पर अगर बताने बैठ गया तो मैं बता रहा हूँ कि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। I hope कि आप लोग समझ गए कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ और आप लोग ये भी समझ गए कि आपको अब क्या करना है इस Project को आगे ले जाने के लिए। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.